Hello Everyone, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Pupil teacher में। आप लोगों के द्वारा हमारे चैनल पे सबसे ज़्यादा जो पसंद किया जाने वाला कंटेंट है वो CTET Paper 2 Science का है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए आप लोगों की जो एनसीईआरटी है क्लास 6 टू 8 की, इसके जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे गए हैं CTET Paper 2 में, उनका एक कंबाइंड फॉर्म आज की इस वीडियो में मैं लेके आई हूँ, जो कि आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है और साथ ही साथ वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जिस कंटेंट से आपका पूछा गया है उनको मैं साथ में आज आप लोगों के लिए एक्सप्लेन करने वाली हूँ। अगर आप CTET Paper 2 की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, जिसमें आपके प्रीवियस ईयर और कंटेंट साथ में यहाँ पे कवर करने की मैं कोशिश करूँगी और इस वीडियो के थ्रू आप लोगों की जो एनसीईआरटी का बेस है वो भी बन पाएगा। अब देखिए, कहीं ना कहीं एनसीईआरटी आपकी सिक्स क्लास में भी है, सेवेंथ में भी है, एट्थ में भी है। मैं ये नहीं बोलूँगी कि इस पर्टिकुलर वीडियो से आपकी सारी एनसीईआरटी कवर हो जाएगी, बट हाँ, जो आपके ऑनलाइन एग्जाम में और जो आपके सीटेट ऑफलाइन एग्जाम में जो CTET Paper 2 में साइंस का जो कंटेंट पूछा गया है एनसीईआरटी से, मैं कोशिश करूँगी कि ज़्यादा से ज़्यादा मैं कवर कर पाऊँ ताकि आपको एग्जाम में मदद मिल सके। अब आपकी स्क्रीन में डायरेक्ट क्वेश्चन और उनका एक्सप्लेनेशन आपको शो होगा। इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा जिससे आपका साइंस का एक ओवरऑल कवरेज यहाँ पे कंप्लीट हो सके और इस तरीके की और वीडियोस भी आपके एग्जाम तक आते रहेंगी ताकि आपकी प्रिपरेशन में आपको हेल्प मिले। इसके अलावा अगर आप सीटेट परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आप प्लेलिस्ट सेक्शन विजिट कर सकते हैं जिसमें आपको सीटेट से रिलेटेड वीडियोस मिल जाएंगे। आज के इंपॉर्टेंट सेशन स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों के साथ ये क्लियर करना चाहती हूँ कि ये आपका साइंस मैराथन का पार्ट 2 है। इससे पहले मैंने ऑलरेडी पार्ट 1 आप लोगों के साथ शेयर किया है। अगर आप यहाँ पे साइंस मैराथन को या फिर साइंस के कंटेंट को अच्छे तरीके से कवर करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे इसके पार्ट 1 को ज़रूर देखिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में भी मैं इसके लिंक को पिन कर दूंगी जिसमें आपका पार्ट 1 का कंटेंट आपको मिलेगा। तो चलिए, पार्ट 1 के अंदर तो मैंने आपके साथ यहाँ पे 12 से 15 टॉपिक को यहाँ पे डिस्कस किया था। अब आज के सेशन में मैं आपके साथ पार्ट 2 में कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ पे कवर करूँगी ताकि आपका ओवरऑल एक अच्छा खासा कवरेज यहाँ पे रेडी हो जाए। तो चलिए आज का ये इंपॉर्टेंट सेशन हम शुरू करते हैं और आज हम यहाँ पे साउंड यानी कि जिसको आप ध्वनि के नाम से जानते हो उस चैप्टर से आज का ये सेशन हम शुरू करेंगे। अगर मैं साउंड की बात करूं, ध्वनि की बात करूं तो ये क्या है? ये आपका ऊर्जा का एक रूप है, यानी कि एनर्जी का ही एक फॉर्म माना जाता है जिसको ट्रैवल करने के लिए, जिसको यात्रा करने के लिए किसी न किसी माध्यम की ज़रूरत होती है। और जब ये आपका ट्रैवल करता है, किस फॉर्म में ट्रैवल करता है? ये वाइब्रेशन के फॉर्म में, यानी कि कंपन के माध्यम से ये क्या करता है, ये आपका ट्रैवल करता है। और साथ ही साथ यहाँ पर अगर हम एक यहाँ पे इसका रिवर्स फॉर्म देखें तो हम ये भी बोल सकते हैं कि जो ऑब्जेक्ट वाइब्रेट करेगा, यानी कि जो वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट होगा वो आपका साउंड प्रोड्यूस करेगा, बिना वाइब्रेशन के साउंड प्रोड्यूस नहीं हो सकती। तो ये पॉइंट आप यहाँ पे ऐड कर लीजिएगा कि वाइब्रेशन की वजह से आपके साउंड जो है वो प्रोड्यूस होती है, या फिर वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट साउंड को प्रोड्यूस कर पाते हैं। जिसके एग्जाम्पल में अगर आपके पास एक मोबाइल फ़ोन है, अगर आपके बगल में भी वो फ़ोन रखा है, अगर वो साइलेंट पे है तो आपको पता नहीं चलेगा किसका कॉल आया। अगर वो वाइब्रेशन मोड पे है तब आपको उसके वाइब्रेशन जो है वो फील होगी, तो इस तरीके से आपको पता चल जाएगा कि किसी का कॉल आ रहा है। अब अगर हम वाइब्रेशन की बात करें, कंपन की बात करें, तो ये किस तरीके से होता है? तो देखिए कंपन जो होता है, वाइब्रेशन जो होता है, इसके अंदर क्या होता है कि कोई भी ऑब्जेक्ट अपनी मेन पोजीशन से, अपने माध्य स्थिति से वो क्या करता है, इधर उधर तेज़ी से आपका मूव करने लग जाता है, यानी कि टू एंड फ्रो या फिर बैक एंड फ्रोथ वो आपका मूव करता है। तो इस तरीके से यहाँ पे वाइब्रेशन जो है ये पॉसिबल हो पाता है। अब देखिए यहाँ पे वाइब्रेशन ही, कंपन ही हवा के माध्यम से हमारे कानों तक पहुँचती है और हमारे ईयर तक पहुँचने के बाद वो हमारे ब्रेन तक जाती है वाइब्रेशन, और ब्रेन यहाँ पे इंटरप्ट करता है, पता करता है, आइडेंटिफाई करता है कि वो आवाज़ किसकी थी। अब देखिए कान का काम क्या है, कान में जो आपका ईयर ड्रम है उसमें जब वाइब्रेशन होगा तो आपको साउंड जो है वो सुनाई देगा। अब साउंड जो है ये सुनाई देगा, सुनाई देने के बाद वो साउंड आप आइडेंटिफाई कैसे करोगे कि ये साउंड इसका है, ये इसका काम किसका है, ये आपका ब्रेन का काम है, ये मस्तिष्क का काम है। I hope यहाँ तक आपको ये चीज़ क्लियर हुई होगी। अब देखिए अगर हम यहाँ पे आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे हमें लायरिक्स के बारे में बता रखा है। तो देखिए हमें ये भी पता होना चाहिए कि मनुष्य में ध्वनि उत्पन्न करने का, यानी कि ह्यूमन बीइंग में साउंड प्रोड्यूस करने का एक सिस्टम होता है जिसको आप लायरिक्स या फिर वॉइस बॉक्स के नाम से जानते हो, जो कि हमारे नेक एरिया में होता है। अब देखिए प्यूबर्टी के बाद वॉइस में तो आपको दिखेगा कि नेक एरिया कुछ इस तरीके से आपका शार्पन हो जाता है, जो कि आपका इस एरिया में यहाँ पे वॉइस बॉक्स होता है। अगर आप इस जगह पे टच करके बात भी करोगे तो आपको वाइब्रेशन, कंपन जो है यहाँ पे फील होगी। अब देखिए ये जो साउंड प्रोड्यूस होती है ये किस तरीके से होती है। अब हमारा जो ये जो लायरेक्स होता है या फिर वॉइस बॉक्स होता है ये कुछ इस तरीके से होता है और जिसके बीच में से आपकी विंड पाइप जो है ये जारी होती है। जैसे ही ये विंड पाइप से एयर जो है यहाँ पे जाती है तो ये एयर क्या करती है, ये जो हमारे वोकल कॉर्ड होते हैं इसको क्या करती है, ये यहाँ पे फ्लिप करती है, यानी कि इसे हिलाने लग जाती है। इसमें जब ये स्ट्रेचिंग होती है यानी कि वाइब्रेशन होती है आपके लायरेक्स में यानी कि वॉइस बॉक्स में, तो साउंड जो है ये प्रोड्यूस होती है। अब देखिए यहाँ पे हम लोगों को एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे पता होना चाहिए कि यहाँ पर कुछ चीज़ें होती हैं जो कि आपका वाइब्रेटिंग बॉडी या फिर वाइब्रेटिंग सरफेस से आपका क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे कि ये पूछा जाता है कि फ्लूट में यानी कि जो बांसुरी और जो पाइप है इसमें आपकी जो वाइब्रेशन है वो कहाँ होती है, वो आपकी एयर कॉलम में होती है, यानी कि जो आपकी एयर कॉलम बने होते हैं। अब जैसे अगर मैं फ्लूट बनाऊं तो फ्लूट इस तरीके से दिखता है, जिसमें गोल गोल आपका ये पार्ट छोड़े जाते हैं जिसमें से आपकी हवा पास होती है। तो ये एयर कॉलम बने होते हैं आपके फ्लूट और पाइप में, जिससे आपका वाइब्रेशन पॉसिबल होता है। इसके अलावा अगर हम सितार और गिटार की बात करें तो सितार और गिटार में यहाँ पे क्या होती है, यहाँ पे आपकी स्ट्रिंग होती है, तार होते हैं। जब आप इसे छूते हो तब यहाँ पे वाइब्रेशन जो है आपको पता चलता है। अगर हम ड्रम की बात करें या टेबल की बात करें तो उनका जो सरफेस होता है, अगर आप उस सरफेस को हिट करते हो तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो छाल होती है उस छाल को अगर आप हिट करते हो तो तब जाके वो वाइब्रेशन शो करता है। इसके अलावा यहाँ पे आपको और क्या चीज़ें देखनी है, जब ये वाइब्रेशन के बारे में आप समझ ही रहे हो तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं जो कि आपको बहुत अच्छे से पता होने चाहिए। जैसे कि एक होता है आपका आवृत्ति, यानी कि एक होती है फ्रीक्वेंसी, एक होता है आपका आयाम यानी कि एम्पलीट्यूड, एक होता है समय सीमा। अब इन तीनों चीज़ों को ज़रा हम डायग्रामेटिकली देखते हैं। तो देखिए फ्रीक्वेंसी क्या बताता है कि एक सेकंड में इस तरीके की कितनी वेव आप तैयार कर पा रहे हो साउंड को प्रोड्यूस करके। और अगर आप देखोगे तो जैसे जैसे आप जैसे ही अगर कहीं पर हम हाथ को हिट करते हैं तो एकदम से तेज़ आवाज़ आती है, पर फिर धीरे धीरे कम होती है। तो ये फ्रीक्वेंसी टाइम के साथ आपकी थोड़ी थोड़ी कम होती रहती है। अब फ्रीक्वेंसी क्या है, ये आवृत्ति क्या है कि एक सेकेंड में कंपन जो है वाइब्रेशन कितने बारी हो रहा है, कितने टाइम होगा, ये आपकी फ्रीक्वेंसी जो है ये बताएगा। अब इसकी एसआई यूनिट क्या होती है, इसकी एसआई यूनिट होती है आपकी हर्ट्ज। इसके अलावा आयाम की अगर हम बात करें यानी कि एम्पलीट्यूड की बात करें तो मैक्सिमम वाइब्रेशन यानी कि अपनी मध्य स्थिति से, मेन पोजीशन से कंपन जो है यहाँ पे कितने अधिकतम सीमा तक हुआ है ये आपका बताता है। जैसे कि अगर मैं इसे डायग्रामेटिकली बनाऊँ तो जैसे ये वेव है, इस वेव में ये आपकी कितनी मैक्सिमम हाइट तक गया, ये आपका क्या बताएगा, ये आपका बताएगा एम्पलीट्यूड। इसके अलावा टाइम पीरियड क्या है, समय सीमा क्या है कि कंपन जो है वो आपका एक कंप्लीट वाइब्रेशन कितने देर में पूरा करता है। जैसे कि अगर मैं ये बनाऊं तो ये एक वाइब्रेशन कंप्लीट नहीं हुआ, ये जब यहाँ पहुँचेगा यानी कि इस पॉइंट से इस पॉइंट तक पहुंचेगा तब जाके एक कंप्लीट जो आपका यहाँ पे वाइब्रेशन है वो यहाँ पे कंप्लीट होगा। साथ ही साथ एक रिलेशन आपको पता होना चाहिए टाइम पीरियड और फ्रीक्वेंसी का कि T equal to one by F होता है, इसे हम लिखेंगे T equal to one by F होता है या फिर F equal to one by T होता है। तो ये पॉइंट भी आपको इंक्लूड करना है। अब चलिए हम आगे बढ़ते हैं और कुछ और इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को यहाँ पे डिस्कस करेंगे। यहाँ पे हम लोगों को साउंड के भी कैरेक्टरिस्टिक्स बता रखे हैं। साउंड के तीन आपके कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। सबसे पहला होता है लाउडनेस, और दूसरा होता है आपका पिच, और तीसरा होता है क्वालिटी यानी कि जिसको आप टिम्ब्री के नाम से जानते हो। अब अगर मैं यहाँ पे लाउडनेस की बात करूँ तो लाउडनेस बेसिकली आपको इतना पता होगा कि कोई आवाज़ कितनी लाउड है कितनी सॉफ्ट है, ये यहाँ पे इसका डिफरेंस इस तरीके से होता है। और लाउड वॉइस और सॉफ्ट वॉइस में क्या फ़र्क होता है, इनके एम्पलीट्यूड का यानी कि ये जो आपकी वेव बनी है इसके हाइट का, ऊंचाई का फ़र्क होता है। जो सॉफ्ट सॉफ्ट आपकी वॉइस होगी उसमें क्या होगा, उसमें ये जो एम्पलीट्यूड है यानी कि वेव की जो ऊंचाई होगी, हाइट जो होगी वो छोटी दिखेगी, जबकि यहाँ पे जो लाउड साउंड होगी उसमें जो एम्पलीट्यूड होगा यानी कि जो वेव की हाइट होगी वो आपको लंबी दिखेगी। तो यहाँ पर आपको ये भी पता होना चाहिए कि लाउडनेस ऑफ साउंड किस पे डिपेंड करता है, ये इसके एम्पलीट्यूड पे डिपेंड करता है, और एम्पलीट्यूड मतलब वेव कितनी ऊंची आपकी जा रही है। इसके अलावा दूसरा जो कैरेक्टर है वो है आपका पिच। पिच डिपेंड करता है यहाँ पे फ्रीक्वेंसी पे, यानी कि इनकी हाइट तो यहाँ पे समान होगी आपकी हाई पिच और लो पिच की, पर यहाँ पे क्या होगा कि एक सेकंड में जिसमें जितने ज़्यादा आपका वाइब्रेशन हो रहा है यानी कि जिसमें जितने ज़्यादा आपके इस तरीके से वेव बन रहे हैं उसके हाई पिच होगी, और जिसमें कम पिच बनेंगे उसके आपकी लो पिच होगी। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पे क्वालिटी आपकी किस फैक्टर पे डिपेंड करती है, ये डिपेंड करती है हमारे वेव फॉर्म पे, यानी कि आपकी जो वेव बन रही है वो किस तरीके से बन रही है, वो स्मूथ बन रही है जैसे कि एक क्लियर लाइन आपकी बन रही है, या फिर मिक्स इस तरीके से कर्व बन रही है। तो यहाँ पे आपको कई बारी पेपर में पूछा जाता है कि लाउडनेस किस पे डिपेंड करता है, तो आप सीधा बोलेंगे एम्पलीट्यूड पे डिपेंड करता है। पिच किस पे डिपेंड करता है, तो पिच आपकी फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है, और क्वालिटी किस पे डिपेंड करता है कि किस तरीके से वेव फॉर्म यहाँ पे तैयार हुए। अब इसके अलावा यहाँ पे अगर हम अगले फैक्टर की तरफ देखें तो इम्पॉर्टेंट है स्पीड ऑफ साउंड से संबंधित यहाँ पे हमें बता रखा है, यानी कि अगर आप यहाँ पर ध्वनि के एक माध्यम की बात करें तो यहाँ पे हम लोगों को पता है कि जो ध्वनि होती है उसको कोई ना कोई माध्यम की ज़रूरत होती है, यानी कि जो आपकी स्पीड होती है उसको कोई ना कोई आपको मीडियम की ज़रूरत होती है। और जो स्पीड ऑफ साउंड है यानी कि जो ध्वनि की गति होती है इसमें माध्यम के अनुसार आपको परिवर्तन देखने को मिलता है, यानी कि स्पीड आपकी चेंज होती रहती है अलग-अलग मीडियम में। और जिसमें हम लोगों को यहाँ पे बता रखा है कि स्पीड ऑफ साउंड जो होगी मैक्सिमम आपकी किसमें होती है, सॉलिड में, फिर आपके लिक्विड में और फिर आपके गैस में। तो ये पॉइंट आप अलग से स्टार मार्क करके ऐड कर लीजिएगा कि स्पीड ऑफ साउंड जो होती है मैक्सिमम किस में होती है, ये होती है सॉलिड में, फिर आपके लिक्विड में, फिर आपके गैस में। और अभी मैंने आपको क्या बताया, लाउडनेस किस पे डिपेंड करता है, एम्पलीट्यूड पे, और आपकी पिच किस पे डिपेंड करती है, फ्रीक्वेंसी पे। इसके अलावा अगर हम आगे देखें तो देखिए ह्यूमन ईयर के बारे में हमें बता रखा है। ह्यूमन ईयर को अगर हम यहाँ पे डायग्रामेटिकली यहाँ पे देखें तो देखिए आपका जो ह्यूमन ईयर है कुछ इस तरीके से आपका दिखता है, जिसके मेनली आपके चार पार्ट है। एक तो आपका पिन्ना है जो आउटर ईयर आपका कहलाता है, जो कि ये कवरिंग है, और ये जो आउटर ईयर से लेकर आपके ऑडिटरी कैनाल तक ये आउटर ईयर कहलाता है, पिन्ना वाले पार्ट को लेके। इसके अलावा जहाँ पे आपका ईयर ड्रम होता है वो आपका मिडल ईयर होता है, जहाँ पे एक्चुअल में इस जगह पे वाइब्रेशन होता है। और उसके बाद आपकी ये जो ऑडिटरी नर्व आपके कहाँ तक जाते हैं, ब्रेन तक जाते हैं। जब एक बात बताइए, आपने आवाज़ सुन तो ली, पर आप पहचानोगे कैसे कि वो आवाज़ किसकी है?
वो आवाज़ को डिकोड कौन करता है, ब्रेन करता है, और ये इनर ईयर से होते हुए जाता है। तो इस तरीके से आपका पूरा प्रोसेस यहाँ पे चलता है। तो देखिए यहाँ पर इसी चीज़ को एक्सप्लेन करने की कोशिश की गई है कि सबसे पहले हमारे ईयर में यहाँ पे पिन्ना होता है, इसके अलावा यहाँ पे आपका यहाँ जो ईयर कैनाल होता है, इसके बाद ईयर ड्रम, सबसे आखिरी में यहाँ पे होता है टिम्पनम। अब देखिए सबसे पहले ये जो पिन्ना होता है, जो आपका सबसे बाहरी कान है, यहाँ से सारी साउंड वेव को कलेक्ट किया जाता है, एयर कैनाल में लेके जाया जाता है और वो जाके क्या करता है, हमारा जो एयर ड्रम होता है उससे टकराता है और वहाँ पर होती है वाइब्रेशन, वहाँ पे जो कंपन होती है उसके वजह से साउंड जो है एक प्रोड्यूस होती है और वो आपके कहाँ तक जाती है, ब्रेन तक जाती है। तो यहाँ पे हम लोगों को मिडल ईयर के बारे में बता रखा है। मिडल ईयर में आपकी तीन बोन होती है जो कि आपकी इनर ईयर तक जाती है, जिसको आप हैमर, एनवलम और आपके स्टरअप के नाम से जानते हो। अब ये जो तीन बोन है फाइनली कहाँ पे ट्रांसमिट होती है, इनर ईयर में। अब ये जो इनर ईयर की अगर हम बात करें तो देखिए इनर ईयर में आपके क्या होते हैं, लॉन्ग कॉइल ट्यूब होते हैं जिसके अंदर एक फ्लूइड भी होता है जो कि आपका यहाँ पे एक सेंसिटिव हेयर सेल इसके अंदर होते हैं जो कि वाइब्रेशन को कहाँ तक लेके जाते हैं, ब्रेन तक लेके जाते हैं। किसकी मदद से, ऑडिटरी कैनाल की मदद से, या आपके मस्तिष्क तक लेके जाते हैं। और मस्तिष्क क्या करता है, इस ध्वनि को यहाँ पे क्या करता है, इस ध्वनि को यहाँ पे रजिस्टर करता है, या फिर आप कह लीजिए पंजीकरण जिसको कहते हैं, जो रिकॉग्नाइज करता है कि ये आवाज़ किसकी है और इस तरीके से पहचाना जाता है। तो यहाँ पे हमारा ह्यूमन ईयर जो है इस तरीके से काम करता है। अब इसके अलावा देखिए यहाँ पे हम लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जो है वो बता रखे हैं। ऑडिबल साउंड क्या होती है और इनऑडिबल साउंड, यानी कि ऐसी ध्वनियाँ जो आप सुन पाते हो वो आपके ऑडिबल साउंड कहलाती है, और इनऑडिबल साउंड यानी कि जो आपको सुनाई नहीं देती। अब देखिए ह्यूमन बीइंग का आपको पता होना चाहिए कि मनुष्य की जो आपके ध्वनि सुनने की आवृत्ति है यानी कि जो रेंज है वो क्या बता रखी है, वह आपको 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज बता रखी है, 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज बता रखी है। और कई बुक में, कई पेपर में आपको इस तरीके से भी लिखा आएगा 20 हर्ट्ज से लेकर 20 के एच जेड, तो ये भी आपका वही है 20 किलो हर्ट्ज, जो जिसको हम 20,000 हर्ट्ज ही पढ़ते हैं। तो आपको या तो इस फॉर्म में दिया होगा या फिर इस फॉर्म में दिया होगा, आप कंफ्यूज मत होइए। अब देखिए 20 हर्ट्ज से कम भी तो आवाज़ कोई होती होगी और 20,000 हर्ट्ज से ज़्यादा की आवाज़ भी होती होगी। तो ऐसी आवाज़, ऐसी रेंज जो कि आपकी लो फ्रीक्वेंसी की होती है, जो कि हम कान से सुन नहीं पाते, उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम इंफ्रासोनिक साउंड जो है कहते हैं, जिसका रेंज आपका 20 हर्ट्ज से कम होता है। इसके अलावा दूसरा एक और आपका साउंड वेव होती है जिसको आप अल्ट्रासोनिक बोलते हैं। अल्ट्रासोनिक क्या है, ऐसी साउंड फ्रीक्वेंसी जो बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक होती है, ऐसी आवृत्तियों का क्या जो कंपन होता है ये भी हम नहीं सुन पाते। अगर इतना ज़्यादा सुनेंगे तो हमारा जो कान का पर्दा है वो फट ही जाएगा। तो ऐसे साउंड को आप अल्ट्रासोनिक साउंड के नाम से जानते हैं। I hope यहाँ तक का कंटेंट आपको क्लियर हुआ होगा। अब देखिए एक क्वेश्चन दिया गया है जिसमें बोल रखा है आइडेंटिफाई the incorrect statement. अब यहाँ पे बोल रखा है कि इनकरेक्ट स्टेटमेंट को आपको आइडेंटिफाई करना है। तो देखिए यहाँ पे पहला बोल रखा है sound can travel through vacuum, यानी कि ध्वनि जो है आपका गमन कर सकती है किससे, वैक्यूम से। अभी मैंने बताया था जहाँ पर कोई भी आपकी मीडियम नहीं होगी कभी भी साउंड ट्रैवल नहीं कर पाएगी। तो पहला ही स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, पर बाकी स्टेटमेंट भी देख लेते हैं। बाकी स्टेटमेंट क्या है कि जितनी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होगी, जितनी ज़्यादा आपकी आवृत्ति होगी, जितनी उच्च आवृत्ति होगी, उतना ज़्यादा आपका हाई पिच होगा। तो अभी मैंने बताया था कि जो पिच होती है वो किस पे डिपेंड करती है, फ्रीक्वेंसी पे। तो ये वाला स्टेटमेंट तो सही है। इसके अलावा all vibrating object are oscillation, यानी कि सभी आपकी जो कंपन गतियां हैं वो आपके दोलन भी हैं। वाइब्रेशन होगा तो चीज़ें आगे पीछे तो होंगी और आगे पीछे होंगी तो इसे हम ऑसिलेशन भी बोलते हैं। तो ये वाला स्टेटमेंट भी यहाँ पे अगर हम देखें तो ये आपका सही है। इसके अलावा यहाँ पे बता रखा है कि फ्लूट में आपके वाइब्रेटिंग एयर कॉलम होते हैं। तो देखिए अभी मैंने शुरुआत में आपके साथ डिस्कस किया था कि फ्लूट कुछ इस तरीके से होते हैं जिसमें यहाँ पे छोटे छोटे छेद होते हैं जो कि एयर कॉलम कहलाते हैं, जहाँ से आपका वाइब्रेशन होता है। तो इस हिसाब से ये वाला स्टेटमेंट भी आपका सही है। तो यहाँ पे गलत कौन सा स्टेटमेंट है, यहाँ पे पहला स्टेटमेंट जो था इनकरेक्ट है, और क्योंकि इनकरेक्ट ऑप्शन को सर्च करना है इसलिए वही इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए यहाँ पे एक अच्छा सा क्वेश्चन है जिसमें बोल रखा है कि स्पीड ऑफ साउंड एयर में मैक्सिमम कब होगी। तो देखिए अगर आप यहाँ पे तीनों मीडियम को कंपेयर करें तो सबसे ज़्यादा सॉलिड में होती है, फिर लिक्विड में, फिर गैस में। अब यहाँ पे बोल रखा है कि एयर में, यानी कि गैस की बात कर रहे हैं, एयर में मैक्सिमम कब हो सकती है। एयर में वैसे तो मिनिमम होती है, पर अगर आपका एयर जो है मॉइस्ट एयर है और आपका जो टेम्परेचर है वो 40 डिग्री सेल्सियस के आसपास है, यानी कि मॉइस्ट जो एयर होती है, ड्राई एयर नहीं, जो मॉइस्ट एयर होगी उसमें आपका साउंड जो है बाकियों के कंपैरिजन में आपका ज़्यादा देखने को मिलेगा। अच्छा क्वेश्चन है, आप इस पॉइंट को ऐड कर लीजिएगा। इसके अलावा यहाँ पे अगर हम अगले क्वेश्चन को देखें तो यहाँ पे बोल रखा है कि मिस प्रिया जो है वो चाह रही है अपने स्टूडेंट को वाइब्रेशन और साउंड के बीच में यहाँ पे कॉन्सेप्ट सिखाना। तो अपने लेसन में वो किस तरीके की ऑब्जेक्टिव को इंक्लूड करेगी। बेसिकली यहाँ पे एक एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन पूछा गया है। अब अगर आप क्लासरूम के अंदर वाइब्रेशन और साउंड के बारे में पढ़ाना चाहते हो तो आप सबसे बढ़िया तो ये है कि बच्चों के को बोलो अपने नेक एरिया में, अपने गले में क्या करें, अपने गले में हाथ रखें और कुछ बोल के देखें तो आपको वहाँ पर वाइब्रेशन होगा। सबसे ईजी तरीका है। अगर आप बोलोगे कि टेबल में वाइब्रेशन सुन लो, इसके अलावा यहाँ पे आप किसी चीज़ को बजा के आप वाइब्रेशन सुनो, तो देखिए उससे क्या होगा, क्लासरूम में शोर शराबा हो सकता है। सबसे बढ़िया तरीका जो है लास्ट ऑप्शन में हमें दे रखा है। इसके अलावा देखिए अगले अगर हम क्वेश्चन की तरफ जाएं तो अगले क्वेश्चन में यहाँ पे क्या बोल रखा है कि which of the following statement is true regarding यहाँ पे साउंड वेव। अब देखिए साउंड वेव जो है फास्टेस्ट होता है गैस में, गलत है, सबसे ज़्यादा होता है सॉलिड में। इसके अलावा ह्यूमन बीइंग जो है आपकी फ्रीक्वेंसी पंद्रह हज़ार सुन सकते हैं। तो देखिए पंद्रह हज़ार तो सुन सकते हैं, जो रेंज हमने पढ़ा है वो है आपका बीस हर्ट्ज से लेकर आपका बीस हज़ार हर्ट्ज तक, तो पंद्रह हज़ार हर्ट्ज सुन सकते होंगे। इसके अलावा अगला पॉइंट है कि साउंड वेव आपका रिफ्लेक्ट नहीं करती, साउंड आपका रिफ्लेक्ट करती है। और इसके एग्जाम्पल में आप यहाँ पे देख सकते हैं जो एको आपको सुनाई देता है, जो अगर आप यहाँ पर किसी भी टॉल बिल्डिंग में खड़े होके अगर आप कुछ बोलेंगे तो आपकी आवाज़ आपको रिफ्लेक्ट होके आती है। आपने ऐसा अक्सर मूवी वगैरह में भी देखा होगा, और एक ऑडिटोरियम वगैरह में भी अगर आप बोलते हो या खाली कमरे में भी बोलते हो तो आपकी आवाज़ आपको रिफ्लेक्ट होके आती है। तो ये पॉइंट यहाँ पे गलत दे रखा है। आ, इसके अलावा यहाँ पे बोल रखा है कि लाउडनेस जो होता है वो फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है, जबकि ये गलत है। लाउडनेस जो होता है वो आपका एम्पलीट्यूड पे डिपेंड करता है, और फ्रीक्वेंसी पे कौन डिपेंड करता है, फ्रीक्वेंसी पे पिच डिपेंड करता है। तो ये भी यहाँ पे गलत है, तो ये वाला ऑप्शन भी नहीं होगा। तो इस हिसाब से यहाँ पर जो करेक्ट आपको ऑप्शन दे रखा है वो आपका क्या है, वो आपका है कि ह्यूमन बीइंग जो है पंद्रह हज़ार हर्ट्ज जो है वो सुन सकते हैं। I hope ये टॉपिक आपको क्लियर हुआ होगा। अब मैं आपके साथ नेक्स्ट टॉपिक को डिस्कस करती हूँ। अब मैं आप लोगों के साथ मोशन यानी कि जो गति का आपका कॉन्सेप्ट है इसको मैं यहाँ पे डिस्कस करने वाली हूँ। तो देखिए मोशन के बारे में अगर मैं बात करूँ तो मोशन है क्या? अगर कोई भी बॉडी अपनी टाइम के साथ पोजीशन को लगातार चेंज करता रहे, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह हिलता रहे, तो हम क्या कहेंगे कि वो ऑब्जेक्ट यहाँ पे कैसा है, वो ऑब्जेक्ट अभी मोशन में है। इसके अलावा देखिए यहाँ पे हम लोगों को बता रखा है कि रेफरेंस पॉइंट क्या होता है। अब देखिए हम एक पॉइंट को फिक्स कर लेते हैं कि इसके अनुसार हम देखेंगे कि कोई ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है नहीं कर रहा है। जैसे कि आप यहाँ पे एग्जांपल ले सकते हैं कि बस स्टैंड, आप बस स्टैंड को यहाँ पे रेफरेंस पॉइंट मान के चल रहे हो और जितनी बस जा रही हैं उसको आप बता रहे हो कि इस बस स्टैंड के हिसाब से यहाँ पे ये ऑब्जेक्ट क्या है, मोशन में है, क्योंकि बस वहीं पे, बस स्टैंड वहीं पे खड़ा है और बस उसके हिसाब से वहाँ से गुजरती जा रही है। इसके अलावा देखिए जब हम मोशन की बात करते हैं तो मोशन आपके दो तरीके का होता है, एक यूनिफॉर्म और एक नॉन यूनिफॉर्म। अभी मैं ये सभी चीज़ें आपके साथ डिटेल में डिस्कस करूँगी। ये जो यूनिफॉर्म मोशन है, यूनिफॉर्म मोशन के अंदर हम क्या करते हैं कि कोई भी ऑब्जेक्ट आपका इक्वल टाइम के साथ इक्वल डिस्टेंस को ट्रैवल करता है, यानी कि जैसे आपने सुना होगा पाँच किलोमीटर पर हार। इसका मतलब क्या है कि हर किलोमीटर में, हर एक घंटे में सॉरी, यहाँ पे पाँच किलोमीटर जो है वो ट्रैवल किया जाता है। तो इस हिसाब से यहाँ पे बोला जाता है पाँच किलोमीटर पर हार। पर देखिए ये ज़रूरी नहीं है कि हर बारी आपका इक्वल डिस्टेंस ट्रैवल हो। देखिए टाइम तो वही है कि आपका साठ मिनट होते ही एक घंटा हो जाएगा, टाइम तो हमेशा इक्वल इंटरवल में आपका गुजरता है, बट यहाँ पे टाइम के साथ अगर आपका डिस्टेंस अनइक्वल हो तो इसे आप नॉन यूनिफॉर्म मोशन बोलोगे। इसके अलावा अगर हम मोशन की बात करें तो देखिए मोशन जो होता है उसमें आपको दो इंपॉर्टेंट टर्म जो हैं वो पढ़ने ज़रूरी हैं।
एक होता है आपका डिस्टेंस और एक होता है डिस्प्लेसमेंट। और डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के लिए अगर मैं आपके सामने यहाँ पे एक फ्लो चार्ट बनाऊँ, जैसे कि एक ए पॉइंट है, ये आपका एक ए पॉइंट के बाद ये आपका हो गया बी पॉइंट और ये आपका हो गया सी पॉइंट। अगर एक व्यक्ति को ए से सी में जाना है तो इसके पास दो रास्ते हैं। एक तो वो क्या करे, ए से बी में जाए और बी से सी में जाए। जो किसी भी यहाँ पे किसी भी डेस्टिनेशन का जो एक्चुअल लेंथ होता है, यानी कि जो एक्चुअल रास्ता होता है, वो आपका क्या कहलाता है, वो आपका डिस्टेंस कहलाता है। और अगर हम देखें तो हर रास्ते के कहीं ना कहीं से कोई ना कोई शॉर्टकट निकल जाते हैं, जैसे कि ए और सी का आप ये देख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर वो पर्टिकुलर रास्ते का जो आपका शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होगा वो आपका क्या कहलाएगा, वो आपका डिस्प्लेसमेंट कहलाएगा। तो इस तरीके से आपको टर्म पता होनी चाहिए। दोनों की ही एसआई यूनिट क्या है, दोनों की एसआई यूनिट है आपकी मीटर। जो आपका डिस्टेंस होता है स्केलर क्वांटिटी होता है, क्योंकि इसके पास सिर्फ आपकी मैग्नीट्यूड है, यानी कि आप वैल्यू बता सकते हो। बट डिस्प्लेसमेंट के बाद, डिस्प्लेसमेंट के पास यहाँ पे मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी होती है, एक दिशा भी होती है, इसलिए इसे वेक्टर क्वांटिटी बोलते हैं। अब देखिए आपके एग्जाम में यहाँ पे पूछा जाता है कि कितने तरीके के मोशन है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे हम लोगों ने बताया है सबसे पहले लीनियर मोशन, जो कि आपका रेक्टिलीनियर मोशन भी कहलाता है, जो कि स्ट्रेट लाइन में आपका सीधे होता है। इसके अलावा यहाँ पे वाइब्रेटरी मोशन, जो कि वाइब्रेशन की वजह से होता है। इसके अलावा कर्वीलीनियर, जो आपका कर्व में इस तरीके से चलता है। ऑसिलेटरी मोशन, जो कि टू एंड फ्रो, जो आपके घंटा होती है, यानी कि जो आपका क्लॉक होती है जब 12 बजे इस तरीके से मूव करती है, वो ऑसिलेटरी मोशन दिखाती है। सर्कुलर मोशन में आपके प्लैनेट जो हैं वो आपका रिवॉल्व कर रहे हैं यहाँ पे सन के अराउंड, या फिर जो सैटेलाइट है हमारे अर्थ के अराउंड रिवॉल्व कर रहे हैं, वो आपके सर्कुलर मोशन हो गया। इसके अलावा रोटेटरी मोशन यहाँ पे एग्जाम्पल हो जाता है, जैसे कि हमारा फ़ैन होता है। तो यहाँ पे आपको एग्जाम्पल वाइज ये चीज़ पूछ लिया जाता है। अब इनको ज़रा और डिटेल में देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम लोगों को जो रेक्टिलिनियर मोशन या फिर आपके ट्रांसलेटरी मोशन के बारे में बता रखा है, ऐसा आपका मोशन जो कि स्ट्रेट लाइन में यानी कि सीधी दिशा में आपका गमन करता है, वो अपना डायरेक्शन जो है वो चेंज करे बिना, इसको हम रेक्टिलिनियर मोशन के नाम से जानते हैं, और जिसको आप शॉर्ट में बोलते हो motion in a straight line. इसके अलावा नेक्स्ट यहाँ पे है आपका सर्कुलर मोशन। सर्कुलर मोशन में देखिए यहाँ पे जो मोशन होता है इसके अंदर आपको क्या होता है कि एक फिक्स पॉइंट के अराउंड सर्कुलर पाथ में वो ऑब्जेक्ट यहाँ पे मूव करता है। जैसे कि हमारे जो प्लैनेट है वो सन के सन को फिक्स मान के उसके अराउंड क्या कर रहे हैं, रिवॉल्व कर रहे हैं। इसके अलावा अगर हम नेक्स्ट टाइप यहाँ पे देखें तो नेक्स्ट टाइप होता है आपका ऑसिलेटरी, यानी कि दोलन गति के नाम से जानते हैं।
जिसमें क्या होता है कि आपका जो मोशन होगा वो एक पर्टिकुलर बॉडी के अराउंड एक फिक्स इंटरवल में रिपीट होगा। जैसे कि एक पेंडुलम में आप देख सकते हैं, ये इस तरीके से एक फिक्स टाइम पीरियड में ये रिपीट होता है। तो ये आपका होता है क्या, यहाँ पे ये पीरियड मोशन या फिर ऑसिलेटरी मोशन के नाम से जाना जाता है। अब देखिए यहाँ पे जब आप मोशन चैप्टर को पढ़ रहे हैं तो आपको स्पीड और वेलोसिटी का फैक्टर भी यहाँ पे पता होना चाहिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो देखिए यहाँ पे अगर हम स्पीड की बात करें तो स्पीड बेसिकली ये बताता है कि आप कितना फास्ट जो है ट्रैवल कर रहे हैं। अगर आपके सामने बच्चे जो है काफ़ी फास्ट भाग रहे हैं, दो बच्चे भाग रहे हैं, दोनों में से एक काफ़ी तेज़ भाग रहा है, तो आप कहेंगे कि इस बच्चे की जो आपकी स्पीड है वो ज़्यादा है, गति जो है ज़्यादा है। बट वेलोसिटी क्या होता है, वेलोसिटी में बस एक फैक्टर और आ जाता है कि अगर हम स्पीड के साथ साथ दिशा भी यहाँ पे फिक्स कर दें कि यहाँ पे स्पीड तो है ही, स्पीड के साथ अगर आप दिशा डाल दो तो वो बन जाता है आपका वेलोसिटी। इसी वजह से ये आपका है स्केलर क्वांटिटी, ये ऐड कर लीजिएगा, और ये है आपका वेक्टर क्वांटिटी। क्यों? क्योंकि इसमें डायरेक्शन भी आपका दिया जाता है। इसके अलावा देखिए आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको कुछ छोटे-छोटे फॉर्मूले यहाँ पे पता होने चाहिए। जैसे कि अगर आपको स्पीड यहाँ पे निकालनी है तो स्पीड का जो बेसिक फॉर्मूला होता है वो होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, और मैं आपसे सजेस्ट करूँगी कि एक ही फॉर्मूला याद करिए। इसके अलावा टाइम भी इसी से निकाला गया है और डिस्टेंस भी इसी से निकाला गया है, मतलब इसी फॉर्मूले में हमने चेंज कर दिया, यानी कि डिस्टेंस निकालने के लिए टाइम को इधर ले गए और टाइम निकालने के लिए हमने क्या किया, टाइम को इधर ले गए और स्पीड को नीचे ले आए। तो इस तरीके से एक फॉर्मूला याद करके आप यहाँ पे इस तरीके के क्वेश्चन कर पाएंगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन यहाँ पे आता है आपका औसत चाल से, जिसका आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से पता होना चाहिए, और ये क्वेश्चन आपका अच्छे खासे लेवल का बन के आ जाता है, जिसमें बोला जाता है कि एक जगह से दूसरी जगह यहाँ पे जाया जा रहा है, दोनों की दूरी जो है, डिस्टेंस जो है बराबर है, जाते हुए इतनी स्पीड थी, आते हुए इतनी स्पीड है, तो इसका एवरेज स्पीड कैसा होगा। अगर आप क्लास नाइन्थ की एनसीईआरटी को फॉलो करते हैं, उसमें इस तरीके का एक अब्दुल से रिलेटेड क्वेश्चन है, एनसीईआरटी के अंदर दे रखा है, आप देखिएगा जरूर, जिसमें बता रखा है कि अब्दुल जो है एक स्कूल से एक बस की ट्रिप लेके जा रहा है, जाते हुए क्या हुआ कि वो इतनी स्पीड से जा रहा था, आते हुए इतनी स्पीड से, तो आपको कैलकुलेट करना है। एक तो आपका जो कन्वेंशनल तरीका है उससे आप निकाल सकते हैं, यानी कि दोनों की स्पीड की मदद से यहाँ पे टाइम निकाल लीजिए, उसके बाद एवरेज स्पीड के फॉर्मूले में लगा लीजिए तो वहाँ से भी आ जाएगा। बट यहाँ पे आप एक शॉर्टकट अपना सकते हैं जिसमें टू एक्स वाई अपॉन में एक्स प्लस वाई, यानी कि जाते हुए जो स्पीड है उसको एक्स ले लीजिए, आते हुए जो स्पीड है उसे वाई ले लीजिए और नीचे एक्स प्लस वाई करेंगे तो आंसर आपका आ जाएगा। तो इस तरीके से आप इसे निकाल सकते हैं। अब अगर इसके अलावा हम यहाँ पे बात करें कि यूनिफॉर्म और नॉन यूनिफॉर्म मोशन क्या होता है, तो देखिए यूनिफॉर्म मोशन के बारे में मैंने अभी क्या बताया था कि ऐसा मोशन जिसके अंदर आप यहाँ पे देखोगे कि जो ऑब्जेक्ट है वो आपका क्या कर रहा है, वो आपका फिक्स डिस्टेंस ट्रैवल कर रहा है फिक्स इंटरवल ऑफ टाइम में। और नॉन यूनिफॉर्म मोशन क्या होता है, जिसमें फिक्स डिस्टेंस ट्रैवल नहीं किया जाता फिक्स इंटरवल ऑफ टाइम में, इसे आप कहते हैं यहाँ पे नॉन यूनिफॉर्म मोशन। अब इसके अलावा आपके एग्जाम में इनसे रिलेटेड ग्राफ भी पूछे जाते हैं, जैसे कि डिस्टेंस टाइम ग्राफ पूछ लेंगे एक स्टेशनरी ऑब्जेक्ट का, यहाँ पे आपको मैच द फॉलोइंग के फॉर्म में दे देंगे, या तो कहेंगे कि इसको आइडेंटिफाई करो कि किस तरीके का ग्राफ है। तो जो आपका डिस्टेंस टाइम ग्राफ कुछ इस तरीके से बनाया जाता है। इसमें मतलब क्या है कि ऑब्जेक्ट अभी कैसा है, ऑब्जेक्ट अभी आपका रेस्ट में है। इसके अलावा अगर ये यूनिफॉर्म मोशन में है तो यूनिफॉर्म मोशन का ग्राफ आपका कैसे बनेगा, एक इस तरीके से स्ट्रेट लाइन आपका ये फॉर्म होगा। इसके अलावा यहाँ पर आपको ये भी पता होना चाहिए कि डिस्टेंस टाइम ग्राफ आपका नॉन यूनिफॉर्म मोशन में, वो भी आपका जब स्पीड इंक्रीज़ हो रहा हो तब कैसा होगा, इस तरीके से कर्व होगा। और अगर स्पीड डिक्रीज़ हो रहा हो तो ये कर्व किस तरीके से होगा, ये इस तरीके से होगा। तो ये कुछ फैक्टर आपको या फिर ये कुछ डिस्टेंस टाइम ग्राफ आपको यहाँ पे पता होने चाहिए। इसके अलावा देखिए यहाँ पे हमने वेलोसिटी टाइम ग्राफ भी किए। अगर हम वेलोसिटी टाइम ग्राफ यहाँ पे देखें तो देखिए यहाँ पे अगर वेलोसिटी जो है किसी ऑब्जेक्ट की कांस्टेंट है, एक कांस्टेंट स्पीड से आप यहाँ पे जा रहे हो, सॉरी कांस्टेंट स्पीड से अगर हम जाएंगे तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ जो है वो कुछ इस तरीके से बनेगा। और अगर आप यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन से जाओगे तो ये ग्राफ आपका इस तरीके से बनेगा, ये पेपर में पूछा जाता है। और साथ ही साथ अगर नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है तो कर्व इस तरीके से बनेगा अगर इंक्रीजिंग ऑर्डर में है। और अगर रिटार्डेशन हो रहा है, देखिए एक्सेलरेशन का मतलब क्या होता है, आप किसी चीज़ को एक्सेलरेट कर रहे हो, किसी चीज़ को बढ़ा रहे हो, और रिटार्डेशन का मतलब क्या होता है, वो चीज़ आपकी डिक्रीज हो रही है। तो आपको ये भी पता होना चाहिए जो डिस्टेंस टाइम ग्राफ है उसका स्लोप आपका क्या होता है, उसका स्लोप होता है आपका स्पीड, और जो वेलोसिटी टाइम ग्राफ होता है उसका स्लोप आपका एक्सेलरेशन देता है। ये भी आपके पेपर में पूछा जा सकता है। अब चलिए मैं आप लोगों के साथ कुछ क्वेश्चंस देखती हूँ। अब देखिए यहाँ पे बोल रखा है कि एक कार है जो कि फर्स्ट हाफ में अपने जर्नी जो है आपका कितने में कर रही है, ये we one में कर रही है, और नेक्स्ट हाफ ये we to में कर रही है। तो कंप्लीट एवरेज अगर आप स्पीड निकालो तो कैसे निकालोगे, जो सूत्र अभी मैंने आपके साथ डिस्कस किया था वही सूत्र यहाँ पे डायरेक्ट पूछ लिया गया है। यह आपके प्रीवियस ईयर में आया हुआ क्वेश्चन है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे तैयार करना है। अब देखिए यहाँ पे एक और क्वेश्चन है जिसमें बोल रखा है एक रैबिट है जो कि अपनी फास्टेस्ट रैबिट की जो फास्टेस्ट स्पीड यानी कि खरगोश की जो अधिकतम गति है वो कितनी बता रखी है, वो 56 किलोमीटर पर हार बता रखी है। अब ये बोल रखा है कि अगर वो कितनी दूरी तय कर रहा है, वो 2.5 किलोमीटर की दूरी तय कर रहा है, तो यहाँ पे आपको टाइम को मिनट में बताना है कि उसको कितने मिनट लगेंगे इस दूरी को यहाँ पे तय करने में। तो चलिए मैं आप लोगों के साथ इस क्वेश्चन को यहाँ पे हल करती हूँ और मैं इतना उम्मीद करूंगी कि आप लोगों को यहाँ तक जो सेशन है वो क्लियर हुआ होगा। तो चलिए इस क्वेश्चन को अगर हम यहाँ पे करते हैं तो देखिए यहाँ पे हम लोगों को क्या बोल रखा है, एक रैबिट के बारे में जो है बता रखा है। इस क्वेश्चन में मुझे टाइम निकालना है तो देखिए स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम।
तो स्पीड कितनी दे रखी है इसकी, 56 दे रखी है, और डिस्टेंस कितना दे रखा है, डिस्टेंस दे रखा है आपका 2.5 किलोमीटर, ये आपको दे रखा है, और टाइम आपको निकालना है। तो बस आपको एक फैक्टर निकालना है, दो फैक्टर यहाँ पे दे रखे हैं, आप इसे यहाँ पे सॉल्व करेंगे। तो देखिए टाइम जो आएगा वो कैसे आएगा, 2.5 को आपको यहाँ 56 से डिवाइड करना होगा, पॉइंट हटाओगे तो नीचे आपका एक ज़ीरो और आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे जो आपका आंसर आने वाला है वो पॉइंट में आने वाला है, जो कि है 0.044 हार। अब देखिए टाइम जो आया वो आपका किस में आया, ये आपका है हार्स में। इसको आप मिनट में कन्वर्ट करोगे तो मिनट में कन्वर्ट करने के बाद मिनट में कन्वर्ट कैसे करेंगे, ये जो 0.044 आया इसे आप 60 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, और अगर हम 60 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 2.67 के आसपास आएगा। और इस ऑप्शन में काफ़ी क्लोज चीज़ें दे रखी हैं, 2.67 जो होगा वो अप्रॉक्सीमेटली आपका 3 मिनट के बराबर आ जाएगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पे यूनिट को ध्यान में रख के ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करोगे। अब देखिए एक क्वेश्चन यहाँ पे दे रखा है, एक गाड़ी का ऑडोमीटर है। अब देखिए ऑडोमीटर जो है क्या आपका मेज़र करता है ये भी पता होना चाहिए। एक गाड़ी में जो आपका ऑडोमीटर लगा होता है ये आपके डिस्टेंस को, ये आपका जो दूरी है इसको मापने का काम करता है, और जो स्पीडोमीटर होता है वो स्पीड को मेज़र करने का काम करता है। तो ये दो इंपॉर्टेंट पॉइंट पता होना चाहिए कि ऑडोमीटर किस काम में आता है। ऑडोमीटर आपके डिस्टेंस को मेज़र करता है, स्पीडोमीटर आपके यहाँ पे स्पीड को मेज़र करता है। सबसे पहले हमें बता रखा है जो ऑडोमीटर यहाँ पे बस का है वो अभी 4000 किलोमीटर पे यहाँ पे दिखा रहा है अभी दिल्ली में, और यहाँ पे 4000 ये 150 किलोमीटर जो है उसको अपनी डेस्टिनेशन में 3 घंटे में पहुँचना है। तो एवरेज स्पीड यहाँ पे पूछ रखा है। तो देखिए यहाँ पे उसे कुल दूरी कितनी तय करनी है। तो देखिए अभी जब उसने दिल्ली से शुरू किया तो 4000 किलोमीटर ऑडोमीटर में पहले ही दिखा रहा था, जहाँ उसे पहुँचना है उसमें और अभी जितना दिखा रहा है उसमें कितने का फ़र्क है, यहाँ पे 150 किलोमीटर का ही फ़र्क है। तो डिस्टेंस कितना हो जाएगा, 150 किलोमीटर। सबसे पहले तो आपको इस तरीके से यहाँ पे चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। अब इसके अलावा देखिए यहाँ पे आपको एवरेज स्पीड निकालनी है। एवरेज स्पीड का फॉर्मूला क्या होगा, ये होगा टोटल डिस्टेंस, टोटल डिस्टेंस है 150 और यहाँ पे टोटल टाइम। तो देखिए यहाँ पे हम इसे टाइम से भाग कर देंगे। टाइम से आप भाग करोगे तो आपका आंसर बहुत प्यारा सा आ जाएगा यहाँ पे 50 किलोमीटर पर हार। पर दिक्कत क्या है, यहाँ पे किलोमीटर पर हार में ऑप्शन जो है वो नहीं दे रखा, दे रखा है मीटर पर सेकेंड में। तो किलोमीटर पर हार में से मीटर पर सेकेंड में बदलने के लिए हमें क्या करना होता है, जो भी वैल्यू हो उसे फाइव बाई एटीन से हमें मल्टीप्लाई करना होता है। और अगर आप इसे फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका जो आंसर है वो यहाँ पे डेसिमल में आएगा। देखिए ये ऊपर आ जाएगा आपका 2500, नीचे आ जाएगा 18। अगर आप इसे डिवाइड करते हैं तो यहाँ पे 13.8 एट के आसपास आपका आंसर आ जाएगा, जो कि आपको पहले ऑप्शन में यहाँ पे दे रखा है। I hope ये टॉपिक आपको क्लियर हुआ होगा। अब चलिए मैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट टॉपिक को डिस्कस करती हूँ। आप लोगों के एग्जाम में यहाँ पे पेट्रोलियम के जो कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं उससे रिलेटेड और उनके जो यूज़ है इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जाता है, जो कि आपको क्लास एट्थ की एनसीईआरटी में मिल जाएगा। जैसे कि अगर हम पेट्रोलियम के कॉन्स्टिट्यूएंट की बात करें तो देखिए यहाँ पे आपका एक होता है एलपीजी, जिसे हम यहाँ पे लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस के नाम से जानते हैं, जो कि कहाँ यूज़ होता है, जो कि हमारे घरों में और इंडस्ट्री में इसका यूज़ देखने को मिलता है। इसके अलावा दूसरा होता है आपका पेट्रोल। पेट्रोल जो होता है ये आपका मोटर फ्यूल में, इसके अलावा एरिएशन फ्यूल में, साथ ही साथ आपके जो ड्राई क्लीनिंग ड्राई क्लीनिंग होते हैं इसमें सॉल्वेंट की तरह काम करता है। इसके अलावा अगर हम केरोसिन की बात करें तो केरोसिन जो होता है ये आपके स्टोव में एज अ फ्यूल यूज़ होता है, लैंप में होता है, इसके अलावा जेट क्राफ्ट में होता है। आपके एग्जाम में मैच द फॉलोइंग में पूछे जाती हैं ये चीज़ें। इसके साथ साथ अगर हम डीजल की बात करें तो डीजल जो होता है, जो हमारी हैवी मोटर व्हीकल होती हैं या फिर आपके इलेक्ट्रिक जनरेटर होते हैं, इसमें आपका प्रयोग किया जाता है। बहुत बारी आपसे ये लास्ट के तीन पूछे जाते हैं, जैसे कि ल्यूब्रिकेटिंग ऑयल जो होता है, जो आपके चिकने तेल होते हैं, ये लुब्रिकेशन में काम करते हैं। जैसे कि जो सिलाई मशीन होता है उनमें आपके यूज़ किए जाते हैं, जो मशीन इंजन होते हैं उनको सॉफ्ट करने के लिए, उनके पार्ट को स्मूथ बनाने के लिए। इसके अलावा पैराफिक्स, जो आपका पैराफिन वैक्स है, ये कहाँ यूज़ होता है, ये आपका वैसलीन में, इसके अलावा आपके ऑइंटमेंट में, कैंडल में इनका यूज़ किया जाता है। साथ ही साथ बिटुमिन इंपॉर्टेंट है, ये आपका रोड को सॉफ्ट बनाने में, साथ ही साथ पेंट में इसका यूज़ किया जाता है। अब देखिए इससे रिलेटेड आपके कैसे क्वेश्चन बनते हैं, ये मैं आपके साथ यहाँ पे डिस्कस करती हूँ। इस क्वेश्चन में यहाँ पे बोल रखा है कि पेट्रोलियम से प्राप्त होने वाले उत्पाद के आपको समूह बताने, यानी कि ऐसे कॉन्स्टिट्यूएंट बताने हैं जो कि पेट्रोलियम के प्रोडक्ट से आपका बनते हैं। तो देखिए पहले ऑप्शन में यहाँ पे आपको एक शब्द मिल जाएगा रायन। रायन आपको पेट्रोल से नहीं मिलता, ये आपका सिंथेटिक फाइबर है। इसके अलावा अगर हम नेक्स्ट ऑप्शन में जाएँ तो पैराफिक्स, पैराफिन वैक्स हो गया, बिटुमिन हो गया, लुब्रिकेटिंग ऑयल, तीनों ही मिलता है, अभी मैंने आपके साथ डिस्कस किया था। कास्टिक सोडा आपका इससे नहीं मिलता तो ये यहाँ पे नहीं होगा, और रायन भी इससे नहीं मिलता तो ये भी नहीं होगा। तो देखिए अगर आपको बेसिक नॉलेज भी है तो आप ऑप्शन को ऐसे एलिमिनेट कर सकते हैं। इस हिसाब से आपका बी जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। इसके साथ साथ अगर मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं तो यहाँ पे वेरियस पेट्रोलियम प्रोडक्ट आपसे पूछे गए हैं और उनके यूजेस आपको पूछे गए हैं। तो ये आप जो टेबल है ये अच्छी तरीके से प्रिपेयर करिएगा, अच्छा एक कंटेंट यहाँ पे तैयार हो जाएगा। तो देखिए ब्यूटीमीन जो है ये आपका क्या करता है, ये आपका मेल्टिंग करता है यहाँ पे सॉफ्ट को, रोड को, सॉरी यहाँ पे जो सड़क होती है उसको यहाँ पे परत बिछाने का, यानी कि उसको सॉफ्टनिंग का काम करता है। तो ब्यूटीमीन का आपको यहाँ पे फंक्शन क्लियर हो गया। इसके अलावा यहाँ पे अगर आप देखते हैं तो देखिए यहाँ पे कोक कोल तार और कोल गैस दे रखा है। अब ये है क्या? ये आपका बेसिकली कोल के जो आपका फॉर्म होता है इससे रिलेट करके दे रखा है, जिसमें आप यहाँ पे ऑप्शन देखेंगे। अब देखिए अगर मैं सिर्फ इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के पर्सपेक्टिव से देखूँ तो अभी मैंने क्या कहा था कि बिटुमिन जो है वो आपके किस काम आता है, ये आपका रोड को मेल्टिंग के यानी कि रोड रोड में सड़क में जो परत हम बनाते हैं उसके काम आता है। इसके हिसाब से आपको एक चीज़ क्लियर हो गया कि इसका यहाँ पे क्या करेक्ट आंसर होगा, आपका फर्स्ट ऑप्शन, क्योंकि डी का थर्ड आपको एक ही ऑप्शन में दे रखा है। बट यहाँ पे जो आप क्वेश्चन सीख रहे हैं वो आप इस तरीके से सीख रहे हैं ताकि आपको बाकी चीज़ें भी क्लियर हो। तो देखिए यहाँ पे आपको ये चीज़ भी क्लियर होनी चाहिए, ये जो कोक है ये कोक आपका कहाँ यूज़ होता है, कोक आपका स्टील के मैन्युफैक्चरिंग में यूज़ होता है। ये पॉइंट आप यहाँ पे नोट्स में अपने ऐड कर लीजिए। तो इस हिसाब से हम एक एक मैच को अच्छे से यहाँ पे करते हैं। तो बिटुमिन जो है आपके रोड को मेल्टिंग का काम करता है, कोक जो है आपका स्टील को मैन्युफैक्चर करने का काम करेगा, कोल तार जो है यहाँ पे आपका यूज़ किया जाएगा परफ्यूम एक्सप्लोजिव में। साथ ही साथ यहाँ पर ये जो आपका कोल गैस है ये एक फ्यूल की तरह काम करेगा, आपके जो इंडस्ट्रीज़ होती है ईंधन के रूप में आपका काम करेगा उद्योगों में। तो इस तरीके से हमने पेट्रोलियम और कोक के जो कोल है इसका आपका यहाँ पे जितने भी पार्ट होते हैं ये मैंने डिस्कस किया। ये जो कोक है इसके बारे में आप एक और पॉइंट यहाँ पे ऐड कर लीजिएगा, ये आपका कार्बन का जो प्योरेस्ट फॉर्म यहाँ पे माना जाता है। I hope ये टॉपिक आपको क्लियर हुआ होगा। अब चलिए हम नेक्स्ट कंटेंट की तरफ बढ़ते हैं। अब मैं आप सभी के साथ हीट चैप्टर के कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट यहाँ पे डिस्कस करने वाली हूँ, जिसमें सबसे पहले हम देखेंगे कि जो आपका क्लिनिकल और आपका लेबोरेटरिकल थर्मामीटर होता है इनमें क्या डिफरेंस है और इनका जो रेंज है आपके पेपर में सीधा सीधा यहाँ पे पूछा जाता है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले अगर हम यहाँ पे क्लिनिकल थर्मामीटर की बात करें तो देखिए क्लिनिकल थर्मामीटर जो होता है वह हमारी बॉडी का टेम्परेचर यहाँ पे मेज़र करता है, जबकि लेबोरेटरिकल थर्मामीटर की अगर हम बात करें तो ये जो आपके लेबोरेटरी में जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं उनके टेम्परेचर को मेज़र करने के लिए आपका लेबोरेटरी थर्मामीटर यूज़ किया जाता है। अब देखिए क्लिनिकल थर्मामीटर का जो आपका रेंज होता है वह आपका 35 डिग्री सेल्सियस से 42 डिग्री सेल्सियस तक होता है। अदरवाइज़ इसे अगर हम फ़ारेनहाइट में देखें तो ये आपका 94 डिग्री फ़ारेनहाइट से लेकर 108 डिग्री फ़ारेनहाइट तक होता है। तो ये रेंज आपको पता होना चाहिए। और साथ ही साथ हमारी जो ह्यूमन बॉडी होती है उसका आपका जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है वह आपका 37 डिग्री सेल्सियस है। तो ये कुछ आपके बेसिक रेंज जो है ये आपको पता होनी चाहिए। इसके अलावा अगर हम लेबॉरेटरी थर्मामीटर की बात करें तो ये आपका इसका रेंज कितना है, इसका रेंज है माइनस टेन डिग्री सेल्सियस से लेकर वन हंड्रेड टेन डिग्री सेल्सियस तक। तो देखिए यहाँ पे सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट आपके क्लिनिकल और लेबोरेटरिकल थर्मामीटर के इनके रेंज हो जाते हैं, जो कि आपको अच्छी तरीके से यहाँ पे याद रखना है। इसके अलावा यहाँ पे हम लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट और बता रखा है कि जो आपका क्लिनिकल थर्मामीटर होता है उसमें एक किंक होता है जो कि क्या करता है, there is a kink near the bulb to prevent. अब देखिए यहाँ पे बोल रखा है कि इसमें एक किंक होता है बल्ब के पास ताकि वो मरकरी लेवल के फ्लो को प्रिवेंट कर सके। जबकि यहाँ पे अगर हम लेबोरेटरिकल थर्मामीटर की बात करें तो देखिए यहाँ पे कोई किंक नहीं होता है, इसके अंदर जो मरकरी होता है वो अप एंड डाउन फ्लो करता रहता है। इसके अलावा क्लिनिकल थर्मामीटर के अगर हम यहाँ पे जर्क की बात करें तो यहाँ पे बता रखा है कि लोअर लेवल जहाँ पे मरकरी का होता है वहाँ पे जर्क प्रेजेंट होता है, जबकि यहाँ पे जो लेबोरेटरिकल थर्मामीटर होता है उसमें जर्क की कोई नीड नहीं होती, वो जो मरकरी का लेवल है वो अपने आप ही ऑटोमेटिकली फॉल हो जाता है। इसके अलावा यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि जो आपका क्लिनिकल थर्मामीटर होता है उसके उसमें जो टेम्परेचर की रीडिंग है वो सोर्स से रिमूव करके किया जाता है, जैसे कि आपकी बॉडी से हटा के देखा जाएगा कि कितना वहाँ पे टेम्परेचर रहा है। इसके अलावा यहाँ पे हम लोगों को बोल रखा है कि जो आपका यहाँ पे क्लिनिकल थर्मामीटर होता है, लेबोरेटरिकल थर्मामीटर होता है, उसके अंदर जो टेम्परेचर है वो रीड किया जाता है with the contact of source, यानी कि उसी में टच करके ही वहाँ पे उसे मेज़र किया जाता है। अगर आप उससे हटा दोगे तो वो टेम्परेचर आगे पीछे हो जाएगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे जो कि आपको यहाँ पे पता होने चाहिए। इसके अलावा देखिए अगर हम हीट ट्रांसफ़र की बात करें तो हीट ट्रांसफ़र के टोटल तीन मोड हैं। सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं कंडक्शन। कंडक्शन के अंदर होता क्या है, अब अगर हम इस डायग्राम को ध्यान से देखें तो यहाँ पे ये जो इंसान है, ये जो पर्सन है, इसने क्या किया है, इस कंटेनर के यहाँ पे हैंडल को पकड़ा हुआ है। अब देखिए यहाँ पर जब कभी भी transfer of heat direct contact के साथ होता है, यानी कि आप उसे टच करो और आपको हीट फील हो, आपको हॉट फील हो, तो वहाँ पे क्या है, वहाँ पे है आपका कंडक्शन। इसके अलावा यहाँ पे रेडिएशन की अगर हम बात करें तो देखिए रेडिएशन जो होता है ये आपके रेज या फिर वेव फॉर्म में होंगे, जैसे कि हीट वेव आपके यहाँ पे है, ये आपका रेडिएशन कहलाते हैं। इसके अलावा अगर हम कन्वेक्शन की बात करें तो कन्वेक्शन के अंदर आप देखेंगे कि जब किसी कंटेनर में अगर हम पानी को बॉईल करें तो उसके मॉलिक्यूल मूव करने लग जाते हैं। तो इसमें जो हीट ट्रांसफ़र होता है ये आपका कहाँ से होता है, थ्रू अ फ्लूइड, फ्लूइड के अंदर होता है। और यहाँ पे ये ये किसकी वजह से होता है, ये मॉलिक्यूलर मोशन की वजह से होता है, यानी कि जो पानी के मॉलिक्यूल है वो लगातार मूव कर रहे हैं जिसकी वजह से हीट जनरेट हो रही है। और इनका मोशन किस तरीके से होता है, इस तरीके से साइक्लिंग मोशन पानी के अंदर देखने को मिलता है। और इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम कन्वेक्शन के नाम से जानते हैं। आपके एग्जाम में ये पूछा जाता है तो एक इंपॉर्टेंट कंटेंट है। इसके अलावा यहाँ पे आप जब हीट चैप्टर को पढ़ेंगे तब आपको यहाँ पे सी ब्रीज और लैंड ब्रीज के बारे में भी पता होना चाहिए। अब मैं आप लोगों के साथ सी ब्रीज को यहाँ पे डिस्कस करूंगी। देखिए दिन के टाइम में सूरज के तपने की वजह से यहाँ पे क्या होता है, लैंड जो हो जाती है बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है, जिसकी वजह से क्या होती है कि जो वार्म एयर होती है वो थोड़ा उठ जाती है और वो किस तरफ मूव करने लग जाती है, वो आपके कहाँ मूव करती है, लैंड से आपकी सी की तरफ मूव करती है।
उसके बाद क्या होता है कि दिन के टाइम में ही, क्योंकि वार्म एयर आपके ऊपर निकल गई और वो आपका यहाँ पे कहाँ जा रही है, सी की तरफ जा रही है, तो सी से जो कूल एयर होती है वो आपकी लैंड की तरफ आती है। तो यहाँ से सी की तरफ से आपका यहाँ पे जो कूल एयर है वो मूव कर रही है फ्रॉम ओशन, तो यहाँ पर इसे सी ब्रीज बोलते हैं। इसका अगर हम अपोजिट देखें तो देखिए इसका अपोजिट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा लैंड ब्रीज। अब देखिए लैंड ब्रीज में क्या होता है कि आप अगर देखेंगे तो यूजुअली रात को क्या होता है, थोड़ा टेम्परेचर फॉल हो जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि जो लैंड का अगर हम टेम्परेचर देखें वो थोड़ा कूल डाउन हो जाता है। और क्योंकि दिन के समय में पूरा आपका जो ओशन था वो तप रहा था और कहीं ना कहीं वार्म एयर उस तरफ जा रही थी, तो रात को क्या होगा, वार्म एयर आपका फिर से लैंड की तरफ आने लग जाएगा और कूल एयर आपका यहाँ लैंड से आपके ओशन की तरफ जाने लगेगा। तो इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम लैंड ब्रीज के नाम से जानते हैं। इसके अलावा देखिए यहाँ पे आप जब फाइबर एंड फैब्रिक करके एक चैप्टर है या सिंथेटिक फाइबर वाले चैप्टर की बात करेंगे तो हमें पता है कि फाइबर्स जो होते हैं मेनली दो तरीके के होते हैं। ये दूसरा कंटेंट है। अब देखिए यहाँ पे अगर हम फाइबर की बात करें तो दो तरीके के फाइबर है, एक नेचुरल फाइबर और एक सिंथेटिक फाइबर। नेचुरल फाइबर जो होते हैं या तो आपको प्लांट से ऑब्टेन होंगे या तो आपको एनिमल से ऑब्टेन होंगे। प्लांट से ऑब्टेन होने वाले जैसे कि कॉटन हो गया, जूट हो गया, एनिमल से ऑब्टेन होने वाले आपके वूल हो गया, सिल्क हो गया। इसके अलावा जो सिंथेटिक फाइबर हैं इसमें आपके नायलॉन, रायन, पॉलिएस्टर, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे आ जाएंगी। अब देखिए आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपसे पूछा जाता है वो ये पूछा जाता है जो आपके सिंथेटिक फाइबर है यानी कि रायन क्या है, नायलॉन क्या है, पॉलिएस्टर क्या है, एक्राइलिक क्या है, आपको ये पता होना चाहिए। तो देखिए जो आपका रायन है इसे हम आर्टिफिशियल सिल्क भी बोलते हैं। रायन को क्या बोलते हैं, आर्टिफिशियल सिल्क बोलते हैं। इसके अलावा नाइलॉन जो है ये आपका फर्स्ट फुली सिंथेटिक फाइबर है। तो डायरेक्ट यहीं से भी क्वेश्चन बन जाता है कि आपको ये बताना है कि जो आर्टिफिशियल सिल्क है ये किसको बोला जाता है, तो आप बोलेंगे रायन को बोलते हैं। नाइलॉन क्या है, नाइलॉन आपका फर्स्ट फुली सिंथेटिक फाइबर है, यानी कि पहला ऐसा फुली सिंथेटिक फाइबर कौन सा था, वो था आपका नाइलॉन। पॉलीएस्टर, अब देखिए पॉलीएस्टर के बारे में क्या बता रखा है कि इसके अंदर जो मोनोमर सिंगल यूनिट होता है वे क्या होता है, एस्टर होता है। इसके अलावा एक्राइलिक के बारे में इंपॉर्टेंट क्या है कि एक्राइलिक लाइट वेट के होते हैं, सॉफ्ट होते हैं और ये दिखने में किसके तरह होते हैं, ये आपके वूल की तरह होते हैं, तो इन्हें हम आर्टिफिशियल वूल के नाम से भी जानते हैं। इसके अलावा अगर हम रायन के बारे में नेक्स्ट पॉइंट देखें तो देखिए यहाँ पे बता रखा है कि ये आपके वुड पल्प से आपका बनते हैं और यह आपका नेचुरली अकरिंग जो सेलुलोज होता है उससे ये तैयार होते हैं।
जबकि अगर हम यहाँ पे नायलॉन की बात करें तो नायलॉन आपका किससे बनते हैं, कोल और पेट्रोलियम के ऑयल से बनते हैं और साथ ही साथ एयर और वाटर भी इसमें यूज्ड अप होता है। इसके अलावा पॉलिएस्टर जो है आपका मैन्युफैक्चर किया जाता है पेट्रोलियम से, और एक्राइलिक जो है, एक्राइलिक के बारे में बता रखा है कि ये इसके अंदर जो रिंकल्स होते हैं, झुर्रियाँ ईजिली नहीं पड़ती, यानी कि इसे प्रेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। साथ ही साथ ये जल्दी श्रिंक नहीं होता और ये वूल से सस्ता होता है, जिसकी वजह से वूल की जगह कई बार हम एक्राइलिक को भी प्रेफर करते हैं। अब इसके अलावा रायन के बारे में अगर हम नेक्स्ट पॉइंट देखें तो यहाँ पे बता रखा है कि ये बेसिकली क्या करता है, ये मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करता है और कंफर्टेबल होता है वेयर करने में। इसके अलावा नायलॉन जो होता है ये आपके स्ट्रॉन्ग होते हैं, इलास्टिक होते हैं और इजी टू वॉश होते हैं, और जो पैरासूट के रोप्स होते हैं वो भी इसी से बनाए जाते हैं। इसके साथ साथ जो हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे थे पॉलिएस्टर को, तो देखिए पॉलिएस्टर के बारे में बता रखा है ये एक्सट्रीमली स्ट्रॉन्ग होते हैं, केमिकल रेजिस्टेंस होते हैं, इसमें रिंकल्स भी नहीं पड़ता, ज़्यादा ड्यूरेबल होते हैं और ये वाटर को ज़्यादा एब्जॉर्ब नहीं करता, जल्दी ड्राई अप हो जाता है। इसके साथ साथ एक्राइलिक की बात करें तो ये इसे ईजिली डाई किया जाता है, अलग-अलग कलर में ये कन्वर्ट हो सकते हैं। तो ये जितने पॉइंट मैंने आपके साथ यहाँ पे सिंथेटिक फाइबर के डिस्कस किए, ये एक एक पॉइंट आपके पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखिए जब हम सिंथेटिक फाइबर की बात करें तो हमें प्लास्टिक के बारे में भी देखना है। तो देखिए प्लास्टिक आपके दो तरीके के मेनली यहाँ पे कैटेगराइज किए गए हैं, एक है थर्मोप्लास्टिक, एक है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। अब देखिए थर्मोप्लास्टिक को हम यहाँ पे डीफॉर्म कर सकते हैं और ईजिली हम क्या कर सकते हैं, हीट करके किसी और शेप में हम कन्वर्ट कर सकते हैं। जबकि अगर हम यहाँ पे थर्मोसेटिंग प्लास्टिक की बात करें, सेटिंग वर्ड से ये सेट हो जाता है, यानी कि एक बार आपने हीट करके एक शेप दे दी, उसके बाद आप दोबारा उसे मॉडिफाई नहीं कर सकते। अब इसमें अगर हम थर्मोप्लास्टिक के एग्जाम्पल देखें तो आपके पॉलीथीन आ जाएगा, पीवीसी पॉलीविनाइल क्लोराइड आ जाएगा। थर्मोसेटिंग प्लास्टिक देखें तो इसमें आ जाता है आपका बैकलाइट और मेलामाइन। अब देखिए कहीं ना कहीं इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे अगर मैं पॉलीथीन की बात करूँ तो देखिए पॉलीथीन दो टर्म से आपका बना हुआ है, एक है पॉली और एक है आपका इथीन। तो देखिए यहाँ पे ये बता रखा है कि इसके अंदर बहुत सारे इथीन के यूनिट जो है वो ज्वाइन किए गए हैं। जबकि पीवीसी क्या है, एक पॉलीविनाइल क्लोराइड है जो कि स्ट्रॉन्ग होता है, लाइट होता है, लाइट वेटेड प्लास्टिक है और ये क्या करता है, ये आपका रिजिड रहता है, फ्लेक्सिबल रहता है, इसकी प्रॉपर्टी यहाँ पे बता रखी है। साथ ही साथ बैकलाइट के बारे में बता रखा है, ये पुअर कंडक्टर होता है आपका हीट का, और इसी वजह से हम इसे क्या करते हैं, इससे हम जो यूटेंसिल्स के हैंडल होते हैं और साथ ही साथ इलेक्ट्रिक स्विच होते हैं, इससे बनाते हैं बैकलाइट से। और मेलामाइन के बारे में बता रखा है कि इसके इससे हम वर्सेटाइल, ये एक वर्सेटाइल मटेरियल है जो कि एयर रेजिस्टेंट होता है, जिसकी वजह से हम क्या करते हैं, इसकी हेल्प से हम जो किचन वेयर है और फायर रेजिस्टेंट मटेरियल है इसे रेडी करते हैं। अब चलिए मैं आप लोगों के साथ कुछ और कॉन्सेप्ट को डिस्कस करती हूँ। I hope ये टॉपिक आपको क्लियर हुआ होगा।
अब मैं आप सभी के साथ कंबशन एंड फ्लेम यानी कि जो आपका दहन और ज्वाला होता है इस टॉपिक को देखने वाली हूँ। एक इंपॉर्टेंट एक इजी सा चैप्टर है। अब देखिए कंबशन की अगर हम बात करें तो देखिए दहन जो होता है इसमें अगर हम किसी भी पदार्थ को, किसी भी सब्सटेंस को अगर हम ऑक्सीजन के साथ या फिर आप कह लीजिए एयर के साथ बर्न करते हैं तो उसका कंबशन हो जाता है। अब देखिए कंबशन होने के लिए आपको यहाँ पर यह भी पता होना चाहिए कि कंबशन होने के लिए क्या चीज़ें ज़रूरी है। तो देखिए जो ऑक्सीजन होता है दहन के लिए ये आपके एक इम्पॉर्टेंट एलिमेंट माना जाता है, यानी कि ऑक्सीजन जो एयर में होता है एक एसेंशियल फैक्टर है आपका कंबशन का। साथ ही साथ कंबशन होने के लिए सब्सटेंस कैसा होना चाहिए, कंबस्टेबल होना चाहिए। और कंबशन के दौरान यानी कि दहन के दौरान यहाँ पे आपको ये देखने को मिलता है कि इसमें हीट और लाइट जो है यानी कि ऊष्मा और प्रकाश जो है आपको दहन के दौरान यहाँ पे निकलती हुई दिखाई देती है। इसके साथ साथ यहाँ पे हम लोगों को कुछ और पॉइंट बता रखे हैं, जैसे कि इग्निशियस टेम्परेचर क्या होता है। इग्निशियस टेम्परेचर बेसिकली एक ऐसा सबसे लोएस्ट टेम्परेचर होता है जिसमें कोई भी कंबस्टेबल सब्सटेंस आपका आग पकड़ ले। और यहाँ पे बता रखा है कि जो इनफ्लेमेबल सब्सटेंस होते हैं यानी कि जिनका आप जो जल्दी आपके जलते नहीं हैं उनका इग्निशियस टेम्परेचर आपका लो देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आपको ये पता होना चाहिए कि इग्निशियस टेम्परेचर क्या है, एक ऐसा कम से कम टेम्परेचर जिसमें कोई भी कंबस्टेबल सब्सटेंस जो है वो आग पकड़ लेता है। अब देखिए यहाँ पे अगर हम नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो कंबशन कितने टाइप के होते हैं। तो देखिए एक होता है आपका रैपिड कंबशन। ये एक ऐसा टाइप ऑफ कंबशन होता है जिसमें जो कंबस्टेबल सब्सटेंस होता है वो काफ़ी रैपिडली आपका यहाँ पे आग पकड़ लेते हैं और फटाफट ये आपके हीट और लाइट जो है ये ऊष्मा और प्रकाश जो है ये प्रोड्यूस करते हैं यानी कि पैदा करते हैं। इसके अलावा अगर हम नेक्स्ट टाइप देखें तो ये आपका होता है स्पॉन्टेनियस कंबशन। ये जो आपका स्पॉन्टेनियस कंबशन होता है इसके अंदर क्या होता है कि अगर आप यहाँ पर इस तरीके के कंबशन एक बार अगर आप स्टार्ट कर दो तो ये कंबशन आपका लगातार चलते रहता है, जिसका एग्जाम्पल यहाँ पे फॉरेस्ट फायर आ जाएगा। फॉरेस्ट फायर में अगर कहीं पर भी पत्तियों में अगर आग लग जाए तो वो पूरा का पूरा फैलता ही चले जाता है और वो आपका रुकता नहीं है। तो इस तरीके का कंबशन आपका स्पॉन्टेनियस कंबशन कहलाता है। इसके अलावा जैसे आपका गैस चूल्हा है, आपने एक बार स्टार्ट कर दिया उसके बाद ये आपका लगातार जल रहा है जब तक वो गैस ख़त्म नहीं हो रही, तो ये आपका एग्जाम्पल होते हैं स्पॉन्टेनियस कंबशन के। इसके अलावा अगला यहाँ पे होता है टाइप ऑफ कंबशन में एक्सप्लोजन। एक्सप्लोजन को हम सीधा सीधा धमाका बोलते हैं। जो आपका कोई भी चीज़ क्रैकर वगैरह जब जलती है तो ये आपका लार्ज अमाउंट ऑफ हीट और लाइट जो है वो प्रोड्यूस करते हैं, जैसे कि आपके जो बर्निंग क्रैकर होते हैं वो इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे। अब आपके एग्जाम में यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है जो कि हमारा जो फ्लेम के अलग अलग जोन होते हैं उससे संबंधित। अगर हम सबसे पहले यहाँ पे आउटरमोस्ट जोन की बात करें तो देखिए इसका कंप्लीट कंबशन यहाँ पे देखने को मिलता है और ये सबसे हॉटेस्ट पार्ट माना जाता है। तो देखिए यहाँ पे आप कभी भी कैंडल के अंदर के साइड से हाथ ले जाएंगे आपका हाथ जलेगा नहीं, पर कैंडल के ऊपर से आप अपना हाथ रखोगे आपका हाथ जल्दी जलेगा। क्यों? क्योंकि वो वाला पार्ट सबसे हॉटेस्ट होता है। इसके बाद बीच का होता है आपका मिडल जोन, जो कि पार्शियल इसका कंबशन होता है, और ये आपका मॉडरेटली हॉट होता है, जो कि आपका ल्यूमिनस जोन होता है, यानी कि थोड़ा स्पार्क करता है। इसके अलावा सबसे जो इनरमोस्ट जोन होता है वो अनबर्न्ट वैक्स वहाँ पे होती है, जो कि आपका वेपर ब्लैक कलर की आपको देखने को मिलेगी, जो कि आपका लीस्ट हॉट या फिर आपका ब्लैक कलर का जोन है यहाँ पे मानी जाती है। तो देखिए एक आपका पार्ट होता है जैसे रेड, एक होता है ब्लू और एक होता है ब्लैक। तो ये आपको पता होना चाहिए क्योंकि आपका इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जाता है। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे देखें तो आपको आइडियल फ्यूल के बारे में पूछा गया है, यानी कि आदर्श ईंधन क्या होता है। तो देखिए आइडियल जैसी कोई चीज़ नहीं होती, बट हम चाहते हैं कि एक फ्यूल जो हो वो एक आइडियल हो और जिसके अंदर कुछ ऐसी क्वालिटी हो, जैसे कि यहाँ पे कंबस्टेबल फ्यूल हो, जल्दी से वो जल जाए, साथ ही साथ सस्ता हो, ईजिली उसे ट्रांसपोर्ट किया जाए, हाई इसकी कैलोरीफिक वैल्यू हो और साथ ही साथ यहाँ पे ये कोई हार्मफुल गैसेस जो है वो प्रोड्यूस ना करे, इसको हम रिन्यू कर सकें, रिन्यूएबल सोर्स आपका होना चाहिए, जैसे कि एलपीजी हो गया, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, और सीएनजी हो गया, कंप्रेस नेचुरल गैस। इसके अलावा बायोगैस, न्यूक्लियर एनर्जी और फॉसिल फ्यूल भी आपके ये एक यहाँ पे फ्यूल के एग्जाम्पल में ही आ जाते हैं। इसके अलावा देखिए यहाँ पे हम लोगों को फ्यूल एफिशिएंसी और यहाँ पे हमें जो कैलोरीफिक वैल्यू है इसके बारे में बता रखा है। तो देखिए फ्यूल की एफिशिएंसी यानी कि ईंधन की क्षमता किस पे निर्भर करती है, उसके कैलोरीफिक वैल्यू पे डिपेंड करती है। और ये जो कैलोरीफिक वैल्यू होती है इसका ऐसा यूनिट होती है किलो जूल पर केजी, यानी कि के जे इसके बाद स्लैश के जी। तो इस तरीके से इसकी एसआई यूनिट है। और ये जो कैलोरीफिक वैल्यू है यानी कि जो ऊष्म मान है ये क्या है, ये आपका ये बताता है कि एक केजी फ्यूल आपकी जब कंप्लीट कंबशन होगा तो कितना हीट देगा। हम चाहेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा हीट दे, तो कैलोरीफिक वैल्यू क्या होनी चाहिए, ज़्यादा होनी चाहिए और ये आपको अच्छे से क्लियर होना चाहिए। और इसके एसआई यूनिट क्या है, किलो जूल पर केजी। अब देखिए आपके एग्जाम में किस तरीके के क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाएंगे। एक क्वेश्चन है कि एक एक्सपेरिमेंट में इतना जो है ईंधन यूज़ किया गया और यहाँ पे बता रखा है कि उसने कितनी हीट प्रोड्यूस की, इतनी, तो इसकी कैलोरीफिक वैल्यू क्या है। बहुत आसान है कैलोरीफिक वैल्यू को निकालना। कैलोरीफिक वैल्यू को निकालने के लिए आपको क्या करना है, या इसका एसआई यूनिट याद करना है। इसका एसआई यूनिट क्या है, के जे पर के जी। के जे यानी कि किलो जूल वाली वैल्यू को आप रखिए ऊपर और के जी वैल्यू वैल्यू को आप लिखिए नीचे। बस इसको आप डिवाइड कर दीजिए, पॉइंट हटा के एक ज़ीरो पर आ जाएगा। इसको डिवाइड करके जो भी आंसर आएगा वो इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर है। इसके अलावा देखिए अगले अगर हम क्वेश्चन को देखें तो अगले क्वेश्चन में बोल रखा है यहाँ पे बी में आप एक वर्ड ऐड कर लेना हाई। एक मैन जो है एक्स फ्यूल को परचेज़ करता है यहाँ पे फ्यूल कुकिंग के लिए और वो चाहता है कि एक्स फ्यूल किस तरीके से होना चाहिए। अब देखिए सबसे पहले तो आप यहाँ पे अगर सारे पॉइंट को देखेंगे तो हम चाहेंगे कि फ्यूल जो हो सस्ता हो। इसके अलावा यहाँ पे आपका जो फ्यूल हो इसका इग्निशियस टेम्परेचर कम होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इग्निशियस टेम्परेचर कम हो और कैलोरिफिक वैल्यू हाई हो। अभी मैंने कहा था कि आप चाहोगे कि एक केजी फ्यूल को जलने पे ज़्यादा से ज़्यादा हीट मिले, सिंपल सी बात है, तभी तो फ्यूल अच्छा होगा। तो ये पॉइंट आप अच्छे से याद करिएगा, कैलोरिफिक मान उसका ज़्यादा हो और जो उसके इग्निशियस टेम्परेचर हो वो आपका कम हो, यानी कि आग जल्दी ना पकड़े, ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा यहाँ पे लो इग्निशियस टेम्परेचर पहले में भी दे रखा है और चीप यानी कि सस्ता, तो ये सही है। और मॉडरेट इग्निशियस टेम्परेचर हमें नहीं चाहिए और कैलोरिफिक वैल्यू आपको लो नहीं चाहिए, आपको कैलोरिफिक वैल्यू हाई चाहिए होती है। तो इस हिसाब से ए और बी यहाँ पे सही है, तो यहाँ पे पहला जो ऑप्शन होगा ये करेक्ट आंसर है। इसके अलावा देखिए अगर मैं नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखूँ तो यहाँ पे बोल रखा है एलपीजी को आप यहाँ पे लिक्विड की फॉर्म में सिलेंडर में स्टोर कर सकते हो, ये बोल रखा है। इसके अलावा यहाँ पे हम लोगों को इससे रिलेटेड दो पॉइंट दे रखे हैं और हमें बताना है कि कौन सा जो स्टेटमेंट है ये वो सही होगा। तो पहले स्टेटमेंट में बता रखा है कि इसको हम गैस में चेंज कर सकते हैं, लिक्विड से गैस में चेंज कर सकते हैं, और यहाँ पे बोल रखा है कि जब ये बर्न होगा तो हीट प्रोड्यूस करेगा। तो देखिए अगर आप एलपीजी को लिक्विड से गैस में चेंज करोगे तो इसके किस चीज़ में परिवर्तन आ रहा है, इसके भौतिक गुण यानी कि इसके फिजिकल फीचर में चेंज आ रहा है। तो ये आपका पहला जो पॉइंट है ये आपका फिजिकल चेंज। जबकि अगर आप यहाँ पे इस फ्यूल को यहाँ पे बर्न कर दोगे तो इसमें से ऊष्मा निकलेगी, हीट निकलेगी, तो ये पूरा चेंज हो जाएगा, इसका एक तरीके से प्रोडक्ट ही चेंज हो जाएगा, तो वो होगा केमिकल चेंज। तो यहाँ पे आपका पहला है ए है आपका भौतिक परिवर्तन यानी कि फिजिकल चेंज, और बी है आपका रासायनिक परिवर्तन यानी कि केमिकल चेंज। इसके अलावा देखिए यहाँ पे एक क्वेश्चन ये बोल रखा है जो ब्लू फ्लेम होती है वो आपका कौन सा पार्ट यहाँ पे मानी जाती है। ब्लू फ्लेम जो होती है वो एक ऐसा पार्ट होती है जहाँ पर आपको यहाँ पे कंप्लीट कंबशन जो है वो देखने को मिलता है। तो यहाँ पे ब्लू फ्लेम में यहाँ पे पूर्ण आपको जो कंबशन है वो देखने को मिलेगा। इसके अलावा अगर हम metal and non metal chapter की बात करें, इसको हमने शॉर्ट में पार्ट वन में भी डिस्कस किया था, बट यहाँ पे हम डिटेल में एक बार देख लेते हैं। तो देखिए metal and non metal chapter की अगर हम बात करें तो यहाँ पे कुछ डिफरेंस बता रखे हैं। मेटल जो होता है आपको जनरली सॉलिड स्टेट में मिलेगा, एक्सेप्ट आप मरकरी को देखेंगे जो कि लिक्विड स्टेट में होता है। इसके अलावा यहाँ पे बता रखा है नॉन मेटल आपके तीनों ही स्टेट में मिल जाएंगे, सॉलिड, लिक्विड, गैस। गैस में ये ब्रोमीन जो होता है, सॉरी लिक्विड में ये ब्रोमीन जो होता है ये प्रेजेंट होता है। साथ ही साथ सारे मेटल हार्ड होते हैं एक्सेप्ट सोडियम और पोटेशियम, उनको आप नाइफ से भी काट सकते हो। यहाँ पे बता रखा है नॉन मेटल जनरली सॉफ्ट होते हैं एक्सेप्ट डायमंड। डायमंड जो है सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस है। इसके अलावा मेटल जो होते हैं मेलिएबल होते हैं। मेलिएबल मतलब इनको हम शीट में बदल सकते हैं, डक्टाइल मतलब इनको हम वायर में बदल सकते हैं। अब यहाँ पे बता रखा है कि ये आपके बिटल होते हैं, अगर आप ब्रेक करोगे तो ये छोटे-छोटे पीस में टूट जाएंगे, ना वायर बनेगी ना शीट बनेगी। अब ये जो मेटल होते हैं शाइनी होते हैं और जो नॉन मेटल होते हैं नॉन ल्यूमिनस होते हैं, यानी कि उनमें से कोई शाइन नहीं होती एक्सेप्ट आयोडीन। आयोडीन जो है अगर आप धूप में रखोगे तो वो शाइन करता है। इसके अलावा यहाँ पे बता रखा है जो मेटल होते हैं वो इलेक्ट्रोपॉजिटिव होते हैं अगर आप यहाँ पे देखोगे, और नॉन मेटल जो होते हैं इलेक्ट्रोनेगेटिव, इसमें आपका पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज के बारे में बता रखा है। अब इसके अलावा जो मेटल होते हैं इनकी डेंसिटी हाई देखने को मिलती है जबकि नॉन मेटल की लो। तो देखिए ये जो डिफरेंस है इसके अकॉर्डिंग आप क्वेश्चंस जो सॉल्व करोगे उसमें आपको हेल्प मिलेगी। अब देखिए फिजिकल फीचर यहाँ पे बता रखा है कि हार्डनेस एक फीचर होता है, लस्चर आपके मेटल लस्चर होते हैं, मेलिएबल आप जब मेटल को बीट करके आप थिन शीट में कन्वर्ट करते हो, डक्टाइल मतलब वायर में कन्वर्ट करना, सोनोरस मतलब साउंड प्रोड्यूस करना जो कि मेटल आपके साउंड प्रोड्यूस करते हैं। इसलिए हमारे फ़ोन की जो बेल होती है और जो हमारे स्कूल में जो बेल लगी होती थी वो आपकी किसकी होती थी, वो मेटल की होती थी। इसके अलावा अगर हम नेक्स्ट कुछ और पॉइंट देखें तो देखिए यहाँ पे हमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रखे हैं। जो अधातु पदार्थ होते हैं यानी कि जो नॉन मेटल होते हैं वो तीनों ही अवस्थाओं में, तीनों ही प्रॉपर्टी में, तीनों ही स्टेट में आपका एग्जिस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे इनके बारे में बता रखा है कि ये मेजरली आपके गैसेस होते हैं जैसे कि नाइट्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, और जो ब्रोमीन होता है एक द्रव्य पदार्थ है, ये आपका लिक्विड स्टेट में होता है। और कुछ ऐसे होते हैं जो कि आपके सॉलिड स्टेट में होते हैं जैसे कि कार्बन हो गया, सल्फर हो गया, ये आपके एग्जाम्पल है। इसके अलावा मेटल जो होते हैं आपके लस्चर होते हैं यानी कि शाइन करते हैं। इसके अलावा यहाँ पे यानी कि चमकदार होते हैं। इसके अलावा मेलिएबल होते हैं, डक्टाइल होते हैं, गुड कंडक्टर होते हैं और हीट और इलेक्ट्रिसिटी के भी गुड कंडक्टर होते हैं। तो ये आपको लास्ट पॉइंट हमें मेटल के बारे में बता रखा, बाकी पॉइंट हमें नॉन मेटल के बारे में बता रखा था। तो ये कुछ बेसिक पॉइंट्स है जो आपको पता होना चाहिए। अब देखिए मेटल के बारे में और कुछ पॉइंट हैं जैसे कि सारे मेटल आपके सॉलिड होते हैं रूम टेम्परेचर में। अब इस पॉइंट में हमें क्लियर किया गया है कि मेटल जो होते हैं रूम टेम्परेचर में आपके सॉलिड होते हैं यानी कि जो धातु होते हैं वे ठोस आपके पाए जाते हैं, पर जो पारा होता है, जो मरकरी होता है, ये आपका लिक्विड स्टेट में होता है। और साथ ही साथ यहाँ पे बता रखा है गैलियम जो होता है वो आपका हॉट डे में ये भी आपका लिक्विड स्टेट में बन जाता है। इसके अलावा यहाँ पे हमें एक पॉइंट बता रखा है कि सभी मेटल आपके कैसे होते हैं, हार्ड, बट अगर आप सोडियम और पोटेशियम को देखो तो ये आपके इतने सॉफ्ट होते हैं, ये आपके इतने मुलायम होते हैं, इतने नर्म होते हैं कि ये चाकू से भी काटे जा सकते हैं। इसके अलावा नॉन मेटल की अगर हम बात करें तो ये आपके डक्टाइल नहीं होते, ये कैसे होते हैं, ये बिटल एलिमेंट है। तो यहाँ पे हम लोगों को कुछ और कैरेक्टरिस्टिक्स यहाँ पे बताए गए। अब देखिए अगर हम इनकी केमिकल प्रॉपर्टी की बात करें, अब अगर मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे केमिकल प्रॉपर्टीज़ को डिस्कस करूँ तो देखिए केमिकल प्रॉपर्टीज़ में हम सबसे पहले क्या करेंगे, ये चेक करेंगे कि यहाँ पे रिएक्शन यहाँ पे ऑक्सीजन के साथ ये किस तरीके से शो करते हैं। तो देखिए यहाँ पे बता रखा है कि मेटल और नॉन मेटल के साथ ऑक्सीजन रिएक्ट करके क्या फॉर्म करते हैं, ऑक्साइड यहाँ पे फॉर्म करते हैं।
जैसे कि यहाँ पे दो एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, एक है मैग्नीशियम, मैग्नीशियम ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके यहाँ पे मैग्नीशियम ऑक्साइड जो है यहाँ पे फॉर्म कर रहा है, जो कि कैसा आपका ऑक्साइड है, ये एक बेसिक ऑक्साइड है। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ क्लियर होनी चाहिए, जो आपके मेटल होते हैं ये आपके किस तरीके के मेटालिक ऑक्साइड बनाते हैं, ये बेसिक नेचर के आपके बनाते हैं। ये पॉइंट भी यहाँ पे ऐड कर लीजिएगा। इसके अलावा सल्फ़र जो है एक नॉन मेटल है और नॉन मेटल जब ऑक्सीजन के साथ वाइंड अप हो रहा है तब आपका यहाँ पे सल्फ़र डाइऑक्साइड बना रहा है, जो कि आपका नॉन मेटालिक ऑक्साइड या फिर आपका एसिडिक ऑक्साइड है। तो ये दो पॉइंट यहाँ पे हमारे बन जाते हैं। इसके अलावा अगर हम वाटर के साथ रिएक्शन देखें तो देखिए यहाँ पे बता रखा है कि वाटर के साथ जब मेटल आपका रिएक्ट करता है तो यहाँ पे आपका मेटल हाइड्रोजन हाइड्रोक्साइड ये रिएक्ट बनाता है और साथ ही साथ हाइड्रोजन गैस जो है ये लिबरेट करता है, जबकि नॉन मेटल जो है आपका वाटर के साथ रिएक्ट नहीं करते। और आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है, जो आपका हाइड्रोजन गैस का टेस्ट है इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम पॉप साउंड टेस्ट के नाम से भी जानते हैं। पॉप साउंड टेस्ट के थ्रू हम हाइड्रोजन गैस प्रेजेंट है या नहीं है ये हम डिटेक्ट कर सकते हैं, जिससे आपको पॉप साउंड यहाँ पे आती है कैंडल जब आप बर्न करते हैं तो इस तरीके से हम हाइड्रोजन टेस्ट यहाँ पे कर पाते हैं। अब देखिए एक क्वेश्चन यहाँ पे आता है आपका रिएक्टिविटी से बेस्ड। अब देखिए रिएक्टिविटी हम देखेंगे या फिर एक्टिविटी सीरीज हम बोलते हैं मेटल की। तो देखिए सारे मेटल को उनके रिएक्टिविटी के बेसिस पे हमने यहाँ पे अरेंज कर दिया असेंडिंग टू डिसेंडिंग। इसमें सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं पोटेशियम है, जो कि आपका सबसे मोस्ट रिएक्टिव मेटल है, और जब आप नीचे की तरफ जाओगे तो इनकी केमिकल रिएक्टिविटी जो है वो कम होती रहती है। और यहाँ पे अगर हम पोटेशियम से लेकर निकल तक ये मेटल देखें तो ये सभी आपके हाइड्रोजन से काफ़ी ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं। जबकि अगर आप नीचे की तरफ मूव करो तो देखिए यहाँ पे कॉपर से लेकर प्लैटिनम तक ये वाले जो मेटल हैं ये आपके हाइड्रोजन से आपके कम रिएक्टिव हैं, तो जिसमें आपका प्लैटिनम सबसे लीस्ट रिएक्टिव हो जाएगा और जो पोटेशियम है वो सबसे मोस्ट रिएक्टिव हो जाएगा। अब रिएक्टिविटी के बेसिस पे आपके क्वेश्चन कैसे बनेंगे, तो देखिए यहाँ पे स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन होता है, जिसमें बोल रखा है कि जिंक आपका ज़्यादा रिएक्टिव है एल्यूमिनियम से, तो अगर आपको ये रिएक्टिविटी सीरीज़ पता होगी तो आप यहाँ पे कर पाओगे। अब देखिए जिंक और एल्यूमिनियम को कंपेयर किया गया है, तो आपको क्या बोला कि जिंक आपका एल्यूमिनियम से ज़्यादा रिएक्टिव है, जबकि एल्यूमिनियम जो है वो ऊपर है और जिंक नीचे, तो ये स्टेटमेंट यहाँ पे हो जाएगी गलत, यानी कि एल्यूमिनियम जो है वो जिंक से ज़्यादा रिएक्टिव होता है, तो ये स्टेटमेंट यहाँ पे गलत हो गई। अब यहाँ पे बोल रखा है कॉपर जो है आयरन को डिस्प्लेस कर सकता है यहाँ पे उसके फ्यूरस सल्फेट सॉल्यूशन से, तो कॉपर तो अगर आप रिएक्टिविटी सीरीज में देखोगे तो लीस्ट रिएक्टिव एलिमेंट में से एक होता है, तो ये किसी को डिस्प्लेस नहीं कर सकता, ये भी गलत है। इसके अलावा लास्ट अगर आप देखोगे, अब ये जो लास्ट स्टेटमेंट है इसमें ये बोल रखा है कि एल्यूमिनियम जो है वो आयरन को डिस्प्लेस नहीं कर सकता, वो भी आयरन सल्फेट सॉल्यूशन से। अगर आप रिएक्टिविटी सीरीज देखते हो तो एल्यूमिनियम आपका ज़्यादा रिएक्टिव होता है आपका आयरन से, तो ये डिस्प्लेस कर सकता है, तो ये भी यहाँ पे गलत है। अब देखिए यहाँ पे बोल रखा है आयरन आपका कॉपर को डिस्प्लेस कर सकता है, ये सही है।
बट यहाँ पे एल्यूमिनियम को डिस्प्लेस नहीं कर सकता क्योंकि आयरन जो होता है वो कॉपर से तो ज़्यादा रिएक्टिव होता है पर एल्यूमिनियम से कम। ये स्टेटमेंट यहाँ पे सही दे रखी है, तो इस हिसाब से सी जो ऑप्शन होगा ये करेक्ट आंसर है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखें तो यहाँ पे देखिए एक क्लास एट्थ की टीचर है जो कि ये देखती है कि बच्चे बिलीव करते हैं कि हर hard substance, solid substance, sonorous substance आपका मेटल है। तो यहाँ पे टीचर को किस तरीके के कॉन्सेप्ट को यहाँ पे अडॉप्ट करना चाहिए इस चीज़ को पढ़ाने के लिए, तो देखिए इन्हें यहाँ पे नॉन मेटल के कॉन्सेप्ट को भी इंट्रोड्यूस करना चाहिए, जिससे यहाँ पे एक तरीके से कंपेयर कर पाएंगे चीज़ों को और यहाँ पर वो एक तरीके से डिस्टिंग्विश कर पाएंगे। यहाँ पे जो पहला ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। इसके अलावा अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं जिसमें बोल रखा है एक ऐसा आपको मेटल बताना है जो कि लिक्विड स्टेट में होता है। तो मेटल अगर पूछेंगे तो मरकरी आपका आंसर होगा, अगर आपका नॉन मेटल पूछते हैं तो ये ब्रोमीन आंसर होता। इसके अलावा अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रखा है कि इनमें से कौन से स्टेटमेंट आपकी ट्रू है। तो सारे नॉन मेटल आपके गैस होते हैं, गलत है, क्योंकि non metal solid liquid gas तीनों स्टेट में होते हैं। नॉन मेटल आपके जो होते हैं नॉन डक्टाइल होते हैं, ये कहीं ना कहीं सही है। इसके अलावा नॉन मेटल जो होते हैं, सारे मेटल जो होते हैं सॉलिड होते हैं, ये गलत है क्योंकि जो मरकरी है वो आपका लिक्विड स्टेट में होता है, तो ये गलत हो जाएगा। सारे मेटल आपके हार्ड होते हैं, ये गलत है क्योंकि जो सोडियम और पोटेशियम है इतने सॉफ्ट हैं कि वो चाकू से काटे जा सकते हैं। यहाँ पे सेकंड जो ऑप्शन होगा ये करेक्ट आंसर है। इसके अलावा अगर हम आगे बढ़ते हैं तो देखिए यहाँ पे बोल रखा है consider the following statement about non metal and choose the incorrect option. इनमें से कौन सा इनकरेक्ट है? तो देखिए यहाँ पे अगर आप गौर करेंगे तो यहाँ पे लिखा है नॉन मेटल आपके हाई डेंसिटी के होते हैं, जबकि मेटल आपके हाई डेंसिटी के होते हैं। नॉन मेटल आपके यहाँ पे उच्च घनत्व के नहीं होते, यानी कि अधातु आपके उच्च घनत्व के नहीं होते जबकि धातु होते हैं। तो यहाँ पे जो इनकरेक्ट ऑप्शन है या फिर इनकरेक्ट स्टेटमेंट है ये आपका सेकेंड ऑप्शन हो जाएगा। अब इसके साथ साथ यहाँ पे आपका मेटल एंड नॉन मेटल का कंटेंट यहाँ पे होता है कंप्लीट। I hope ये कंटेंट यहाँ पे आपको क्लियर हुआ होगा। अब चलिए हम आगे कुछ और कॉन्सेप्ट को डिस्कस करें। फोर्स एंड प्रेशर के कॉन्सेप्ट को यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करना चाहूँगी। तो देखिए फोर्स की अगर हम बात करें तो फोर्स होता क्या है, अगर आप किसी भी ऑब्जेक्ट को पुश या पुल करें तो इस समय अप्लाई होने वाली जो फिजिकल क्वांटिटी होती है उसको आप क्या कहते हैं, उसको आप फोर्स कहते हैं। अब देखिए फोर्स की मदद से हम किसी भी ऑब्जेक्ट की स्टेट को बदल सकते हैं, यानी कि अगर कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है तो मोशन में ला सकते हैं, कोई ऑब्जेक्ट मोशन में है तो उसे रेस्ट में लाया जा सकता है। साथ ही साथ यहाँ पे आप फोर्स की मदद से किसी की डायरेक्शन को बदल सकते हैं, फोर्स की मदद से हम किसी की शेप को बदल सकते हैं। तो यहाँ पे फोर्स के कुछ आपके फैक्टर हो जाते हैं। इसके अलावा देखिए यहाँ पे बता रखा है कि अगर दो ऑब्जेक्ट एक दूसरे से टकराएं तभी भी फोर्स जो है एग्जर्ट होता है। अगर मान लीजिए दो बच्चे खेलते हुए टकरा गए तो एक दूसरे में वो फोर्स अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पे आपको कुछ अलग अलग एग्जाम्पल दे रखे हैं जिसमें आपके फोर्स जो है यहाँ पे अप्लाई हो रहे हैं। इसके अलावा एक क्वेश्चन यहाँ पे पूछ रखा है कि क्या मैग्नेट भी आपका पुश या पुल करता है। तो देखिए मैग्नेट के बारे में आपको इतना पता होगा कि जो मैग्नेट होता है ये क्या करता है, ये आयरन के आर्टिकल को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि मैग्नेट जो है आयरन को यहाँ पे पुल करता है अपनी तरफ, जो किस फोर्स से करता है, मैग्नेटिक फोर्स से करता है। तो इस तरीके से हमारे कई सारे तरीके के फोर्सेस जो हैं ये तैयार होते हैं। अगर हम मैग्नेट के यहाँ पे सॉरी फोर्स के अगर हम कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो यहाँ पे बता रखा है कि अगर दो फोर्स जो है सेम डायरेक्शन में लग रहा है तो जो रिजल्टेंट फोर्स होगा दोनों का सम होगा। यानी कि अगर दो व्यक्ति जो हैं वो एक ही ब्लॉक को एक ही दिशा में खींच रहे हैं तो यहाँ पे इन दोनों का फोर्स जो है वो ऐड हो जाएगा, इन दोनों की ताकत जो है वो जुड़ जाएगी। बट यहाँ पे अगर बोल रखा है जैसे कि अगर आप इस केस में देखो कि यहाँ पे अगर आप ब्लॉक को दो बच्चे अलग-अलग दिशा में अगर धक्का दे रहे हैं तो इनका जो नेट फोर्स है वो यहाँ पे कम हो जाता है। इसके अलावा यहाँ पे बोल रखा है फोर्स जो है हमेशा यहाँ पे क्या है, force always has a direction in which it is applied and measure of its strength. यहाँ पे बोल रखा है फोर्स के पास अपनी एक डायरेक्शन होती है जिसमें आप अप्लाई कर रहे हो। जैसे कि एक ब्लॉक को हम इधर धक्का दे रहे हैं तो फोर्स की एक दिशा है और एक स्ट्रेंथ से अप्लाई किया जाता है। यानी कि अगर हम देखें तो इसमें दिशा होने की वजह से क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी है। साथ ही साथ यहाँ पे बता रखा है कि फोर्स जो है आपकी किसी ऑब्जेक्ट के डायरेक्शन को चेंज कर सकता है। फोर्स की मदद से हम क्या कर सकते हैं कि दो इक्वल मैग्नीट्यूड वाले बच्चे अगर फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे अगर 10 न्यूटन का फोर्स लग रहा है, इस साइड भी 10 न्यूटन का फोर्स लग रहा है, तो नेट फोर्स इस केस में कितना आएगा, ज़ीरो आएगा। और फोर्स से हम किसी ऑब्जेक्ट की पोजीशन, शेप, साइज़, ये भी इनमें भी अफेक्ट देखने को मिलता है। अब देखिए अगर मैं फोर्स के यहाँ पे फॉर्मूले की बात करूँ तो फोर्स का फॉर्मूला होता है F in F equals to M into A. M क्या है, किसी ऑब्जेक्ट का मास, ए क्या है उसका एक्सेलरेशन। और साथ ही साथ हमें यहाँ पे ये भी पता होना चाहिए कि इसकी एसआई यूनिट क्या होती है, इसकी एसआई यूनिट यहाँ पे न्यूटन होती है। फोर्स से रिलेटेड हम लोगों को कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रखे हैं, जैसे कि force can change the state of motion of an object. अब बोल रखा है कि फोर्स हमारा किसी भी ऑब्जेक्ट का जो मोशन का स्टेट है वो आपका बदल सकता है। जैसे अगर कोई ऑब्जेक्ट मोशन में है तो इसका मतलब क्या है कि वो एक फिक्स एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में एक स्पीड में मूव कर रहा है, और अब अगर एक ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है तो इसका मतलब क्या है कि वो अपनी कोई डायरेक्शन पोजीशन चेंज नहीं कर रहा। फोर्स अगर हम लगाएं तो किसी ऑब्जेक्ट के डायरेक्शन और उसकी पोजीशन को हम बदल सकते हैं, तो यानी कि रेस्ट से मोशन या मोशन से रेस्ट में हम ला सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे बता रखा है कि फोर्स अगर हम सेम डायरेक्शन में यानी कि एक फिक्स डायरेक्शन में राइट डायरेक्शन में लगाएंगे तो ऑब्जेक्ट भी आपका राइट डायरेक्शन में मूव करेगा। तो इससे रिलेटेड आपको कुछ पॉइंट यहाँ पे बता रखे हैं। और अगर आप फोर्स जो है अपोजिट डायरेक्शन में लगाओगे तो उसका आपको यहाँ पे क्या होगा कि उसका नेट फोर्स यहाँ पे उस चीज़ का कम हो जाता है। तो इस तरीके से आपको फोर्स और उसके स्टेट ऑफ मोशन के बारे में पता होना चाहिए कि फोर्स के बारे में क्या बता रखा है। ये ऑब्जेक्ट के स्टेट ऑफ मोशन को चेंज कर देता है।
रेस्ट से मोशन, मोशन से रेस्ट, इन्हीं पॉइंट को यहाँ पे डिटेल में एक्सप्लेन किया गया है। अब देखिए यहाँ पे बता रखा है force can change the shape of the object. अब शेप कैसे चेंज करता है, तो देखिए आप यहाँ पे शेप को किस तरीके से चेंज कर सकते हो। अगर आप ये रबर बैंड को अगर आप स्ट्रेच करो तो रबर बैंड आपके ढीले हो जाएंगे। इसके अलावा अगर आप एक स्पॉन्ज को प्रेस करके अगर आप रिलीज़ कर दो तो आपके वो नॉर्मल हो जाएंगे। इसके अलावा स्क्वीज़ कर दो अगर आप किसी चीज़ को, जैसे कि आप क्या कर सकते हो, आप यहाँ पे जो आपका स्प्रिंग होता है इसको अगर आप दबा के रखो तो आपको इस तरीके से दिखेगा। अगर आप इसे छोड़ दो, रिलीज़ कर दो तो फोर्स उसमें हट के वो पूरा खुल जाएगा। तो यहाँ पे इन केसेस में आप देख सकते हो सभी केसेस में यहाँ पे क्या हो रहा है, शेप जो है चेंज हो रहा है। अब इसके अलावा यहाँ पे हमें बता रखा है कि जो फोर्स होते हैं वो दो तरीके के होते हैं, एक होता है आपका कॉन्टैक्ट फोर्स और एक होता है non contact force. Contact force वो फोर्स होता है जिसमें आप क्या करते हो, जिसमें दो से ज़्यादा ऑब्जेक्ट जो है एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में होती है, जैसे कि मस्कुलर फोर्स हो गया। इसके अलावा यहाँ पे जो फ्रिक्शनल फोर्स है ये भी आपका कॉन्टैक्ट फोर्स का एग्जाम्पल है, क्योंकि आप इसमें जो बॉडी होती है वे एक दूसरे के संपर्क में होती है, एक दूसरे के टच में होती है। और नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स के एग्जाम्पल जैसे कि आपके मैग्नेटिक फोर्स हो गया, चुंबक दूसरी चीज़ों को यहाँ पे आयरन के पीसेस को बिना उन्हें टच करे यहाँ पे अट्रैक्ट कर लेती है। ग्रेविटेशनल फोर्स जिसकी वजह से आप अर्थ में बाइंड हो, साथ ही साथ इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जिसमें आप क्या कर सकते हो, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की मदद से यहाँ पे हम पेपर को क्या करते हैं, अगर आप बैलून से अट्रैक्ट करने की कोशिश करो वो अट्रैक्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पे ये कुछ एग्जाम्पल थे नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स के। तो अगर हम कॉन्टैक्ट फोर्स में मस्कुलर फोर्स की बात करें तो यहाँ पे बता रखा है जो आपके एक्शन ऑफ मसल्स की वजह से होता है और उसके कुछ बेसिक एग्जाम्पल दे रखे हैं जो कि आप जनरली रीड कर सकते हो। आपके एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आते हैं कि इनमें से कौन सा कॉन्टैक्ट फोर्स है, कौन सा कॉन्टैक्ट फोर्स नहीं है। अगर हम फ्रिक्शनल फोर्स की बात करें तो देखिए फ्रिक्शनल फोर्स जो होता है एक ऐसा फोर्स होता है जो कि आपका अपोजिंग फोर्स माना जाता है, यानी कि ऑब्जेक्ट अगर इधर मूव कर रहा है तो ये फोर्स आपका बैक साइड लगेगा। और बेसिकली ये जो फ्रिक्शनल फोर्स है इसी की हेल्प से आप यहाँ पर क्या करते हो, आप यहाँ पे मूव कर पाते हो। और साथ ही साथ यहाँ पे बता रखा है कि इस ये एक अपोजिंग फोर्स है, साथ ही साथ दो सरफेस एक दूसरे के कांटेक्ट में होते हैं और ये जो फ्रिक्शनल फोर्स है इसने आपको सरफेस में होल्ड करके रखा हुआ है। इसके अलावा जो सोल ऑफ शूज़ होता है ये आपका फ्रिक्शनल फोर्स की वजह से ही आपका क्या है वो ग्राउंड में आप वॉक कर पाते हो। अगर ये नहीं होता तो आप इजीली स्लिप कर जाते। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट पता होने चाहिए। अब अगर ऑब्जेक्ट इधर पुश हो रहा है, मोशन इधर है, तो फ्रिक्शनल फोर्स आपका किधर लगेगा, इधर लगेगा। इसके अलावा अगर हम एयर रेजिस्टेंस की बात करें तो देखिए एयर रेजिस्टेंस जो होता है वो किस तरीके से होता है, आपने ये चीज़ फील भी किया होगा।
एयर रेजिस्टेंस भी एक तरीके से आपका कॉन्टैक्ट फोर्स का ही पार्ट माना जाएगा, जिसमें आप देखोगे कि ग्रेविटेशनल फोर्स आपका नीचे लगता है, थ्रस्ट जो होता है आपका जिस ऑब्जेक्ट की तरफ मूव कर रहा है वो ऑब्जेक्ट वहाँ लगेगा। एयर रेजिस्टेंस की अगर हम बात करें, ऑब्जेक्ट जहाँ मूव कर रहा होगा उसके अपोजिट डायरेक्शन में एयर रेजिस्टेंस लगता है। तो ये आपका एयर के थ्रू आपका एक रुकावट होती है जिसको आप एयर रेजिस्टेंस के नाम से जानते हैं। इसके अलावा नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स की अगर हम बात करें तो इसमें मैग्नेटिक फोर्स आ जाएगा, जिसमें आपका मैग्नेटिक ऑब्जेक्ट जो है वो फोर्स आपका एग्जर्ट करते हैं, और मैग्नेटिक पोल्स जो होते हैं वो आपका अपोजिट अगर हो तो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, यानी कि जो अनलाइक पोल हो वो आपका रिपेल करेंगे, और जो आपका यहाँ पे लाइक पोल्स होते हैं वो क्या करेंगे, अनलाइक पोल्स यहाँ पे एक दूसरे को अट्रैक्ट और लाइक पोल्स यहाँ पे एक दूसरे को रिपेल करेंगे। इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर अनलाइक पोल है, जैसे कि आप ये देखेंगे ये दोनों अनलाइक पोल हैं तो ये अट्रैक्शन हो रहा है, लाइक पोल में रिपल्शन हो रहा है, और इस तरीके से आप यहाँ पे मैग्नेट को अगर आप थोड़ा सा इनके पोल्स को और रिवर्स कर दो तो यहाँ पे इनमें रोटेशन जो है वो देखने को मिलता है। इसके अलावा अगला है आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जो है ये आपका चार्ज पार्टिकल की वजह से होता है, और चार्ज पार्टिकल का एग्जांपल जैसे मैंने कहा था कि बैलून को लो, थोड़ा सा बालों में रब कर दो हल्का सा, वो आपका चार्ज हो जाएगा, या स्केल को लो, स्केल को हल्का सा आप बालों में रब करो, वो भी चार्ज हो जाएगा। तो चार्ज पार्टिकल क्या करते हैं, यहाँ पे जो मटेरियल को एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट करने लग जाते हैं। इसमें भी अपोजिट चार्ज जो होता है वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करता है, और जो आपके लाइक चार्ज होते हैं एक दूसरे को रिपेल करते हैं, और जो न्यूट्रल होते हैं वो एक दूसरे को यहाँ पे एक तरीके से अफेक्ट नहीं करते। इसके अलावा अगर हम ग्रेविटेशनल फोर्स की बात करें तो ये एक अट्रैक्टिव फोर्स है जिसकी वजह से हम अर्थ पे यहाँ पे बाइंड है। साथ ही साथ इस फोर्स को हम यहाँ पे फोर्स ऑफ ग्रेविटी के नाम से भी जानते हैं, जिसकी वजह से हम अर्थ सरफेस पे टिके हुए हैं। और साथ ही साथ ये क्या है, एक नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स है, बिना हमें टच किए ही ये हमें एक अपने साथ बाइंड करके रखता है। अब फोर्स के अलावा आपको यहाँ पे प्रेशर का कॉन्सेप्ट भी देखना है। अब प्रेशर क्या होता है, फोर्स जिस एरिया में एक्ट होता है उसको आप प्रेशर बोलते हो, यानी कि प्रेशर क्या है, ये आपका है फोर्स अपॉन एरिया। तो ये आपका फॉर्मूला यहाँ पे बन जाता है, और इसकी डेफिनेशन क्या बन जाती है कि जितने पर्टिकुलर एरिया में फोर्स एग्जर्ट होगा वो उसका प्रेशर होगा। तो प्रेशर जो होगा वो आपका किस पे डिपेंड करता है, सरफेस एरिया पर डिपेंड करता है। इसकी एसआई यूनिट होती है पास्कल या न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। अब ये कैसे बना, तो देखिए फोर्स का जो फॉर्मूला है, प्रेशर का जो फॉर्मूला है वो आपका है फोर्स अपॉन एरिया, और फोर्स की यूनिट क्या होती है, फोर्स की यूनिट होती है मीटर, और न्यूटन और एरिया की होती है मीटर स्क्वायर। तो ये बन जाएगा न्यूटन मीटर स्क्वायर। तो इस तरीके से आपको इनकी एसआई यूनिट भी यहाँ पे पेपर में पूछी जा सकती है। इसके अलावा अगर आपके पास एक फॉर्मूला है तो आप एरिया और फोर्स भी यहाँ पे निकाल सकते हो, बस इसको रिवर्स कर देना। एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला आप अपने एग्जाम के लिए बस याद रखिए। इसके अलावा देखिए यहाँ पे हम लोगों को एक रिलेशन बता रखा है एरिया और प्रेशर का, जो कि इम्पॉर्टेंट है, और इसके कुछ एप्लीकेशन यहाँ पे बता रखे हैं।
अब देखिए यहाँ पे प्रेशर किसके बराबर है, ये फोर्स अपॉन एरिया के बराबर है। और अगर मैं प्रेशर और एरिया का रिलेशन देखूँ तो ये आपका इन्वर्स रिलेशन है। इन्वर्स रिलेशन मतलब जहाँ पर एरिया ज़्यादा होगा वहाँ पे आपका जो प्रेशर है यहाँ पे कम लगेगा। इसी वजह से अगर आप देखेंगे कि जो नाइफ़ होता है, नाइफ़ आपकी उसकी धार बहुत ज़्यादा होती है और धार बहुत ज़्यादा होती है और प्रेशर एग्जर्ट करता है। कैसे? क्योंकि जो नाइफ़ होती है उसका उस जगह पे सरफेस एरिया काफ़ी कम होता है, एरिया कम होगा तो वहाँ पे वो प्रेशर ज़्यादा एग्जर्ट करेगा। जो आपके स्कूल का बैग होता है उसके जो आपके लेसेस होते हैं वो क्या किए जाते हैं, वो चौड़े बनाने चाहिए। अब चौड़े होने से क्या होगा कि लेसेस जितने ज़्यादा एरिया के होंगे प्रेशर आपके शोल्डर पे कम लगेगा। तो इस तरीके से आपको ये रिलेशन जो है पता होना चाहिए। तो कुछ पर्टिकुलर आपको यहाँ पे एग्जाम्पल जो है वो दे रखे हैं, जैसे कि ट्रैक्टर के आपके ट्रक के या ट्रैक्टर के जो टायर होते हैं वो आपके चौड़े बनाए जाते हैं ताकि उसमें प्रेशर जो है आपका मॉडरेट लगे। इसके अलावा यहाँ पे अगर हम प्रेशर की बात करें जो कि लिक्विड और अगर हम गैस की बात करें तो देखिए जो अगर हम यहाँ पे गैस की बात करें और लिक्विड की बात करें तो देखिए लिक्विड को यहाँ पे आप एक हाइट में और एक बलून में यहाँ पे डाल के देख रहे हैं। अगर हम प्लास्टिक बलून में अगर हम डाल के देखते हैं तो ये इसमें छोटे-छोटे अगर आप होल करोगे तो ये सारे होल से सेम अमाउंट ऑफ वाटर जो है वो एग्जर्ट करेंगे, यानी कि सेम प्रेशर ही एग्जर्ट करेंगे। बट अगर हम प्रेशर यहाँ पे डेप्थ में देखें तो देखिए यहाँ पे आप एक चीज़ नोटिस करोगे, जो आपका ये होल आपके क्रिएट किए गए जिसमें जो सबसे नीचे वाला होल होगा उसमें से आपका जो वाटर है वो सबसे तेज़ आपका निकलता है, तो प्रेशर जो है बॉटम में आपका ज़्यादा लगता है, ये हाइट के रिस्पेक्ट पे, और ये आपका सर्कुलर यानी कि ऑल डायरेक्शन में जब हमें ये चेक करना है तो ये दोनों टर्म आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। इसके अलावा अगर हम गैस की बात करें तो गैस आपके अपने वॉल पे इक्वल अमाउंट ऑफ प्रेशर ही एग्जर्ट करता है, इनकी काइनेटिक एनर्जी भी काफ़ी हाई होती है, तो ये गैस तो इक्वल अमाउंट में और वो भी एक दूसरे के साथ भी टकराते हैं और वॉल्स के साथ भी टकराते हैं। इसके अलावा यहाँ पे प्रेशर की अगर हम बात कर ही रहे हैं तो हमें एटमॉस्फेरिक प्रेशर भी जानना है। एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या होता है? अब देखिए हमारी जो लेयर ऑफ गैस होती है, हमारी जो गैसेस की लेयर होती है अर्थ के सरफेस पे प्रेजेंट है। अब इसमें क्या होता है, इसमें एटमॉस्फेयर के थ्रू आपके अर्थ के सरफेस पे एक प्रेशर लगता है जिसको एटमॉस्फेरिक प्रेशर बोलते हैं। और जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है इसकी वैल्यू सी लेवल पे कितनी है यहाँ पे मेंशन की गई है। अब एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो होता है ये आपका इंक्रीज़ होता है जैसे ही हम अर्थ के सरफेस के पास आते हैं। तो यहाँ पे आपको एक डायग्राम से इस चीज़ को क्लियर किया गया है, इस चीज़ को डेमोन्स्ट्रेट किया गया है। और साथ ही साथ अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो दो इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे बता रखे हैं, जैसे कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो होगा उस वो आपका क्या होगा, जितना ज़्यादा सरफेस होगा उतना ज़्यादा एटमॉस्फेरिक प्रेशर आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे बोल रखा है कि आप जब हाई ऑल्टीट्यूड में जाओगे तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर वहाँ पे लो होगा as compare to earth surface. तो यहाँ पे लो एल्टीट्यूड में एटमॉस्फेरिक प्रेशर ज़्यादा होता है और हाई एल्टीट्यूड में एटमॉस्फेरिक प्रेशर आपके कम होता है, जिसकी वजह से यहाँ पे नोज़ ब्लीडिंग जो है देखने को। आई होप आज जो ये मैंने कंटेंट आपके साथ डिस्कस किया आप लोगों को ये क्लियर हुआ होगा। आज के सेशन में इतना ही, और मैं उम्मीद करूँगी कि आप इसका पार्ट वन भी जरूर देखेंगे ताकि आपके ये सारे कंटेंट अच्छे से क्लियर हो। आज के सेशन में इतना ही। अब मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.